अस्सलाम वालेकुम, आप सबको खुश आमदीद। शो का नाम है the Mishi Khan show और मैं हूं mishi khan. आई होप आप लोग सब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। नाज़रीन, इतनी सख्त गर्मी है ना, और इस गर्मी में तैयार होना और शो के लिए जो है प्रेजेंटेबल होना मुश्किल काम है, पर नामुमकिन नहीं है, क्योंकि ह्यूमिडिटी जो है ना वो इस वक्त पूरे Pakistan में इज़ लाइक अनबेरेबल। मतलब अभी आप नहा के निकलते हैं तो बाहर निकलते हैं तो बाहर आपको लगता है कि बाहर भी आप नहा ही रहे हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा पसीना और इतना ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है। सो आई होप आज के शो में आप लोग हिस्सा लेंगे, कॉल करके, मैसेज करके, और आज की रेसिपी भी है एंड आप लोगों के साथ मेरी गपशप भी होगी। और गपशप इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। गपशप वो वाली नहीं जिसमें कुछ आ, आ, सुनने को या समझने को ना हो, ह्यूमर भी हो, विट भी हो, और उसके साथ साथ कहते हैं ना एक गपशप करने का भी एक आर्ट होता है जो कि आजकल नापैद हो गया है। या लोग अपने घरों की प्रॉब्लम्स डिस्कस कर रहे होते हैं या अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस कर रहे होते हैं, लेकिन एक जो असल गपशप है ना, जिसको हम कॉन्वर्सेशन कहेंगे, उसको लेके चलना, उसके अंदर थोड़ा सा ह्यूमर ऐड करना, थोड़ा सा पिंच ऑफ सार्केज़म भी हो, लेकिन अब सार्केज़म यानी तनकीद और उस टाइप की जो है ना पर्सनल अटैक्स जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं, और किसी एक इंसान को पकड़ के फिर उसी के ऊपर अटैक हो रहे होते हैं और बाकी सारे जो है उस इंसान को एक ह्यूमर का ज़रिया बना लेते हैं। सो आज के शो में आप हिस्सा ले सकते हैं कॉल करके zero five one four one zero double two four nine. उसके अलावा मैसेज कर सकते हैं। कल आई एम सॉरी, मुझे बिल्कुल ख्याल नहीं रहा आप लोगों के जो मैसेजेस हैं ऑन व्हाट्सएप वो पढ़ने के लिए zero double three five four triple eight four three four पे आप मैसेज कर सकते हैं। आज का जो खूबसूरत ड्रेस है दैट्स बाय जग सारा स्टूडियो, और ग्रे का बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है विद ब्राइट पिंक, ये आप देख सकते हैं खूबसूरत पिंक है, इसकी एम्ब्रॉयडरी यहाँ साथ में हुई हुई है। इट्स लाइक सेमी फॉर्मल। कल का ड्रेस जो था वो फॉर्मल था, आज का थोड़ा सा सेमी फॉर्मल है। सो, इनके आप उस पर जा सकते हैं इंस्टाग्राम के पेज पे जग सारा स्टूडियो, और इनके नंबर्स भी इस वक्त ऑन स्क्रीन चल रहे हैं। कल का ड्रेस और आज का ड्रेस अगर आपको पसंद आया तो आप इन्हें कांटेक्ट करके ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, या फिर इनके पास और जो साइजेस हैं वो भी आप ले सकते हैं। और नाज़रीन, ये मैंने शूज़ अपने जो है ये मैच किए। मैच करने से जो ग्रे और पिंक का जो एक इम्तिजाज है उसमें चार चांद लग गए हैं, क्योंकि शूज़ जो होते हैं ना, जूते मेरी कमज़ोरी हैं, और किसी भी ड्रेस के साथ जूते जो है ना वो अगर आपने बुरे पहन लिए हैं या किटिक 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 वाले पहन लिए हैं जो जिसका डिज़ाइन नहीं अच्छा, और अगर वो महंगे भी है ना तो वो सारी आउटफिट जो है वो किल हो जाता है, यानी उसका बिल्कुल मलिया मेट हो जाता है। इसलिए शूज़ जब भी आप ख़रीदें, एक तो कंफर्ट लेवल देखें और साथ में उसकी जो एक है ना कट होता है, जूते का भी कट होता है जैसा कपड़ों का होता है। इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि जूते भी आप लोग उसी तरह के लें, क्योंकि और स्पेशली पेडिक्योर जो है, अपने पैरों का ख्याल ज़रूर रखा करें, क्योंकि पैर जो है वो आपको एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं। लोग कपड़ों पे, जूतों पे, हर चीज़ पे बहुत खर्च करते हैं, लेकिन जो पाँव है ना, वो जब नज़र पड़ती है तो पाँव जो है वो इंसान की सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है चीज़ होती है, तो उसको ज़रा वेल ग्रूम्ड रखा करें। उसको अगर आप अफोर्ड नहीं भी कर सकते कि सैलॉन जाके आप पेडिक्योर करवाएं, तो आप एक टब के अंदर नीम गर्म पानी डालें, थोड़ा सा नमक डालें, जिससे आपके पैरों का दर्द भी ख़त्म हो जाएगा, और उसके अंदर थोड़ा सा शैम्पू और थोड़ा सा कोई भी ऑयल लेके डालें और अपने पैर जो है उसमें सोक करके यानी डुबो के रखें पंद्रह से बीस मिनट। आपके पैरों की जो खुश्की है और जो दर्द है और जो थोड़ा सा ज़ाहिर है जो कहीं से कटे हुए भी होते हैं, तो वो जो है ठीक हो जाता है। उसके बाद आपने उनको वॉश करके आपने कोई भी ये जो पेट्रोलियम जेली होती है या कोई अच्छा सा फुट लोशन, वो अच्छी तरह लगाएं और कॉटन के सॉक्स पहन लें, और फिर आप देखें तीन से चार पाँच दिन में आपके पैर जो है वो खूबसूरत प्यारे लगने लगेंगे। हर एक को इंसान अल्लाह ताला ने अच्छे पाँव दिए हैं, आपने अगर उनको मेंटेन नहीं किया तो वो फिर आपकी गलती है। सो पैरों को ज़रूर मेंटेन। अल्लाह बख्शे मेरे जो फादर थे वो उनके पाँव देख के ना वो ऐसे लगता था कि इतने माशाल्लाह से साफ़ होते थे और इतने नेल्स कटे हुए एंड इतने वेल ग्रूम्ड होते थे। और एक उनके जूते, चाहे वो कहीं भी जा रहे हों, बुज़ुर्ग हो गए थे, उनके जूते इतने चमक रहे होते थे। तो जूते जब भी आप बाहर जाए ना, एक शू शाइनर मिलता है स्पंज वाला, वो अपने बैग में रखें या घर के बाहर जाते हुए रखें, जाते आते आपने वो शू शाइनर मार लिया, क्योंकि अच्छे कपड़े पहने और गर्दे वाले जूते हो ना, इट्स वेरी बैड। एक फर्स्ट कॉलर है, उनसे बात कर लेते हैं, फिर आपको सवाल बताती हूँ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम, कौन बोल रही हैं?
हाँ मैं तलत बोल रही हूँ लाहौर से। मेरी पहले भी आपसे हाँ जी काफ़ी दफ़ा बात हो चुकी है।
तलत जी फ्रॉम लाहौर। जी जी जी, कैसी हैं आप तलत जी, खैरियत से हैं?
मिशी हाँ जी अल्लाह का अल्लाह का शुक्र है, मैं ठीक ठाक हूँ। आप बहुत प्यारी लग रही हैं माशाल्लाह, बिल्कुल रोज़ की तरह बहुत अच्छी प्यारी लग रही हैं। शूज़ इतने प्यारे पहने हुए हैं आपने, ड्रेस माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारा लग रहा है।
बहुत शुक्रिया, थैंक यू,
और आप बहुत अच्छी बातें कर रही हैं, जो आपने अपने अब्बू की बातें बताई हैं ना, मुझे भी अपने अब्बू याद आ गई हैं, वो भी ऐसे ही बिल्कुल माशाल्लाह साफ हाँ जी होते थे।
थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी बिल्कुल बिल्कुल, वो कहते हैं ना जो आ, आ, पुराने दौर के लोग थे वो उनमें बहुत रख रखाव और चीज़ें ऐसी होती थी जो कि आजकल बिल्कुल नापैद हो गई हैं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप ना, बिल्कुल बिल्कुल।
जी अच्छा मैम, आज का सवाल आपको बता दूं कि Pakistan के किस शहर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है?
और जी जी कॉलेजेस का अभी मैंने ना अभी वैसे टीवी ऑन किया था तो सवाल मैंने पहले सुना नहीं, तो जी
जी जी,
लाहौर आप हाँ जी कर लेंगे कॉलेजेस लाहौर में तो बहुत हैं यूनिवर्सिटीज लाहौर में और कॉलेजेस।
ठीक है। ठीक है, आपके आपने जवाब दिया लाहौर है कॉलेजेस का शहर।
जी।
ठीक है, thank you so much. I think थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो रही थी, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये जो आज की जो चुटिया बनाई है, ये बहुत बहुत शुक्रिया हमारी जो मेकअप आर्टिस्ट हैं नजमा जहाँ, उन्होंने आज बनाई मेरी, क्योंकि मेरे बाल आज बन नहीं रहे थे। मैंने कहा वही कल वाला जो ऑड्री हेपबर्न का जूड़ा है उसको थोड़ा सा उसको ये देखें, ये है एह एह जूड़ा, एह जूड़ा कह रही हूँ, एह किस्म की चुटिया बन गई। सो उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और हेयर स्टाइलिंग जो है गर्मी में नाज़रीन, I hate to open my hair, मुझे होता है बंद बाल हों ताकि आपके शक्ल भी नज़र आए और थोड़ा सा जो है ना हिसाब किताब ठीक हो। अच्छा, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल हैं आपके? ठीक ठाक हैं आप, खैरियत से हैं? दावर भाईजान को भी मेरा ख़ास ख़ास सलाम। कराची में इस वक्त वो लोग जो है देख रहे होते हैं, वो हम रोज़ पूछती है भाई नौ बजे कि साढ़े नौ बजे? मैंने कहा अम्मा जी साढ़े नौ बजे। साढ़े नौ से ग्यारह बजे तक मैं आपके साथ होंगी। कल सुबह साढ़े नौ बजे, कल सुबह सॉरी रिपीट में आएगा साढ़े नौ बजे, और दोपहर में यानी दोपहर में साढ़े चार बजे आप रिपीट देख सकते हैं। आज का सवाल एक मरतबा फिर सुन लें कि Pakistan के किस शहर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है। और आज की जो हमारी मेहमान होंगी वो हैं Palwasha Afraz Abbasi, जो कि Deputy Coordinator in Punjab Women Protection Authority. आज ख़वातीन के जो मसाइल हैं और ख़वातीन पे जो आजकल एक अताब आया हुआ है उसके ऊपर इंशाल्लाह बात करेंगे ऑन अ सीरियस नोट। और Shazia Akbar हैं जो कि पोइट हैं एंड एजुकेशनिस्ट हैं, उनसे खूब सारी बातें करेंगे, तो आप भी कॉल करके इनसे बात कर सकेंगे। और आज मलिका तरन्नुम नूरजहां की आवाज़ में उनका मशहूर तरीन जो गाना है वो है मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। कॉल करें zero five one four one zero double two five one पे। हमारे साथ फर्स्ट सेकंड कॉलर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम सलाम जी।
कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं?
अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं।
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से। कौन बात कर रहे हैं?
मैं फैसल बात कर रहा हूँ, कल भी आपसे बात हुई थी।
सियासत?
जी
फैसल। अच्छा फैसल, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं?
फैसल फैसल
जी जी फैसल, फैसल कैसे हैं?
जी, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं।
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए कैसे हैं? सब खैरियत है? डा टी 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 टी।
अल्लाह का शुक्र है।
क्या कहना चाहेंगे फैसल साहब?
वो कल भी आपने सवाल का जवाब नहीं दिया, वो क्या बात है?
कल के सवाल का जवाब था बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा जुबानें बोली जाती हैं।
अच्छा ठीक है, ये मेरे बात से बात करें।
वाइफ से बात कराएं। ता ता टीता तीता। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
अस, अस्सलाम वालेकुम।
जी जी वालेकुम सलाम। कौन बोल रही हैं?
क्या हाल है?
अल्लाह का फजल, थैंक यू। कौन बात कर रही हैं?
जी आपके घर पर ठीक है?
अल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक है, खैरियत से। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है जीनत।
जीनत, कैसी हो जीनत? ठीक ठाक हो?
जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप सुनाएं, घर वाले कैसे हैं? आपकी तबीयत कैसी है? माशाअल्लाह काफी अरसे के बाद आपसे बात हुई है और टीवी पे भी आपको देखा, बहुत अरसा हो गया है।
जी जी बिल्कुल, बहुत अरसा हो गया, बहुत अल्लाह का फजल, सब ठीक ठाक है जीनत। तो ये मुझे बताएं कि आज के सवाल का जवाब कि Pakistan के किस शहर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है?
जी जी लाहौर में, लाहौर ही होगा मेरे ख्याल से।
आपके ख्याल में लाहौर है? हेलो जीनत? जी आपके ख्याल में लाहौर है?
जी जी जीनत जी लाहौर है।
लाहौर लाहौर रे, लाहौर लाहौर रे।
लाहौर लाहौर है।
Okay, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। I love my own jokes, इतनी मैं कंसीटेड हूँ कि मुझे अपने जोक्स बहुत पसंद है और होने भी चाहिए। देखिए आप, आप अपनी कंपनी जो है सबसे ज़्यादा एंजॉय आप करते हैं, क्योंकि आपको कुछ जोक्स ऐसे भी होते हैं जो कि आप नहीं बता सकते, वो आप खुद ही इंजॉय करते हैं। जिस तरह कभी बैठे हों, गाड़ी चला रहे हों, अकेले कहीं सैर पे गए हुए हों, तो आपको अपनी चीज़ों पे ना खुद ही हंसी आती है। आपके साथ ऐसा होता है? अब जो कॉलर कॉल करेगा उससे मैं ज़रूर पूछूंगी। सो, अब आ जाते हैं अपने नाज़रीन, उधर मैं इसलिए डर के मारे नहीं जा रही। आज यासिर ने कल और पेशावर से नहीं है, क्या नाम है उनका, शफीक साहब, शफीक साहब पेशावर से शफीक साहब और यासिर इस्लामाबाद ने कल कहा था कि कराची बिरयानी बनानी, यानी खूब चटखारेदार चटपटी बिरयानी जिसमें आलू भी डलेंगे, तो इंशाल्लाह आज वो बनेगी उन दोनों की फरमाइश पे। आपकी भी कोई फरमाइश है तो आप मुझसे कर सकते हैं, नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह मैं उसको इनकॉर्पोरेट कर लूँगी। अच्छा, अब आ जाते हैं अपने मैसेजेस की तरफ। मैसेज आप कर सकते हैं zero double three five four triple eight four three four पे। अच्छा जी, पहला मैसेज आ गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हाजी असगर की पोती यशाल, आपका सवाल का जवाब है लाहौर। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। और अब दूसरा था जी, कुमारीपुर से फैसल बात कर रहा हूँ, सवाल का जवाब है Ahmedabad. Ahmedabad? How come? I am a big fan of your channel, your show is very nice. बहुत बहुत शुक्रिया आपका। Looking extremely beautiful in today's show, माशाल्लाह क्वीन। बहुत शुक्रिया। इन्होंने पिक्चर भी, मतलब जो स्क्रीन पे चल रहा है ना इस वक्त, उसकी पिक्चर भी इन्होंने बना के भेजी है। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, उफ, ये तो बहुत ही लंबा है। मुल्की सियासी हालात का जायज़ा। अच्छा, ये तो मैं नहीं पढ़ सकती, आ, आप लोग भेजें, मैं आप लोगों के मैसेजेस भी साथ साथ शामिल करती हूँ। Zero double three five four triple eight four three four पे आज का सवाल है कि Pakistan के किस शहर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है।
उफ नाज़रीन, बाहर जो है ना इस वक्त इतने कौले कौले बादल, काले नहीं कहते ना, यहाँ पे कुछ एरियाज हैं वहाँ पे काले को कौले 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 बादल आ रहे हैं। और इस वक्त आज बारिश प्रिडिक्टेड है इस्लामाबाद रावलपिंडी में। सो होल्ड योर हॉर्सेस, क्योंकि तेज़ भी हो सकती है, तो अपने घर की जो वो जो दरवाजे शरवाजे वहाँ पे चीज़ें रख दे, क्योंकि एकदम से होती है और फिर एकदम से पानी अंदर आ जाता है। सो बी केयरफुल, अगर ड्राइव कर रहे हैं तो भी केयरफुल। तो अब चलते हैं अपने किचन कॉर्नर की तरफ, और मैंने पहले से आज का मेन्यू जो है वो सेट कर दिया है। कराची बिरयानी आज बनेगी ज़बरदस्त सी, और आपको पता है कि cooking के हवाले से मेरी काफ़ी मशहूरी हो चुकी है, लेकिन जब आप रिपीट में देखते हैं ना तो बहुत सारे लोग समझते हैं कि ये cooking शो है। cooking शो नहीं है, इट्स अ होल शो, एक सेगमेंट cooking का है जिसको मुआ यानी मैं खुद करती हूँ। तो आज ज़बरदस्त सी बनेगी कढ़ाई कहने वाली बिरयानी। मेरी टीम इतनी खुश है एज इफ कि इनकी शादी हो रही है, शादी का खाना पक रहा है, हम बनाएगा नाई। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी मेरी कैमरा टीम सबसे बेस्ट है। अभी कह रहे होंगे कॉल कॉल कॉल, फिर इसका मतलब टाइम टाइम फिश हो गया। सो, आप लोग कॉल करें, बताएं कि आप लोगों को शोज़ कैसे लग रहे हैं, टाइमिंग कैसे लग रहे हैं। कभी कभी नाज़रीन मुझे लगता है सुबह डर के मारे उठ जाती हूँ कि वो हो मेरा शो मिस हो गया। पहले मैं मॉर्निंग शो करती थी ना, क्या दिन थे वो, सुबह सुबह एक्सरसाइज। मैं सोच रही हूँ ठीक है अब इवनिंग का प्रोग्राम है तो इसमें योगा तो कर ही सकते हैं। अगले हफ्ते मैं मैट लेके ना थोड़ा सा योगा शोगा भी करेंगे, ताकि आपको थोड़े से, मैं भी थोड़ा सा चाको चौबंद हो जाऊँ, आप लोग भी हो जाएं। अब वापस आते हैं कराची बिरयानी के लिए आपको चाहिए ऑफ कोर्स ऑयल चाहिए। ये एक किलो के बराबर चावल है, इनको आपने एक कनी छोड़ के बॉयल करके ये रख लेना, मतलब पूरे नहीं पकाने, ये देख लें एक कनी। इसमें आप एक से सवा किलो तक की चिकन जो है उसके छोटे पीस करवा लें, वरना घर में लड़ाई होगी कि बोटी नहीं मिली, तो इसे छोटे करवा लें, सोलह से बीस पीस करवा लें, महंगाई बहुत है इसलिए। और उसके बाद गोल टमाटर जो है वो हम जब तय लगाएंगे उसके लिए इस्तेमाल होनी है। दो अदद प्याज इस्तेमाल होंगे इसमें, दो टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट या कुटा हुआ वो इस्तेमाल होगा, एक अदद पूरा पैकेट। मेरे पास टाइम नहीं है वरना मैं आपको बताती कि सारे मसाले जो हैं वो गरम मसाले और जो किस तरह जो बिरयानी का मसाला बनता है, मुझे आता है बनाना, लेकिन क्योंकि अभी हम लोग जो है वो क्विक होता है काम, तो बिरयानी मसाला अच्छे मसा जो कंपनीज हैं उनका मिल जाता है। कोई भी आप बॉम्बे बिरयानी या दूसरी वाली बिरयानी का मसाला जो है वो ले सकते हैं। हस्ब ज़ायका नमक डलेगा, गोल ये देख लें लीमू है, ये भी हम तय के दौरान डालेंगे, और हरी मिर्चें हैं, दूध में या पानी में, अप टू यू। आपने जर्दे का रंग डाल के हम तय में लगाएंगे। और ये जो मेन चीज़ होती है वो कराची बिरयानी में होती है आलू। और आलू के साथ साथ इसमें आलू बुखारा डलता है, अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप लोग घर में आलू बुखारा ज़रूर डाल लें। और इसमें हम डालेंगे रायता भी बनाएंगे और इसमें जो चिकन बनेगी उसमें हम आधा कप के बराबर इसमें दही भी डालेंगे, ताकि जब तय लगे तो वो जो राइस है उसके अंदर थोड़ा सा जान आ जाएगी। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल। ऑयल गर्म होने, ये आपको साथ ही बता देती हूँ, सिर्फ हमने चूल्हा ऑन कर रहे हैं। और प्याज और लहसुन अदरक शामिल कर दिया, एक कप के बराबर हम। वाह फैंसी, ये क्या, ये कैसे? <laughs> नाज़रीन हमें जग की आदत है, ये क्या आपने इतना फैंसी फैंसी, बस ठीक है नाज़रीन, एक कप आपने इस तरह डाल दें। ये वैसे ड्रिजलिंग के लिए होता है कि आप कोई फ्रेंच या इटालियन डिश बना रहे हो। एक कप हमने डाल दिया इसमें ऑयल और इसको हम ऑन कर देंगे और ये पकेगा, क्योंकि मुझे मेस अच्छा नहीं लगता तो इसको मैंने ऑन कर दिया। ये अब जैसे ही थोड़ा सा गोल्डन होगा उसके बाद हम इसमें चिकन डालेंगे। हैं नहीं चल रहा, आग दे दे आग ले ले, आग जल गया नाज़रीन। चलते हैं क्विक से ब्रेक पे, कहीं नहीं जाना आपने क्योंकि वापस आए the Mishi Khan show. Welcome back नाज़रीन, ज़रूर आ चुके हैं वापस और आज बन रही है कराची बिरयानी। टारा, ये देखें प्याज और लहसुन अदरक कुटा हुआ जो है एक कप ऑयल में हमने इसको शामिल किया। अब आप देख लें, कोई कहीं नहीं लिखा होता कि जब तक कड़कड़ाए ना तेल और फिर आप डालें तो पचास छींटे उड़ें, सारा रेंज ख़राब हो और फिर सफाइयाँ बाद में होती भी नहीं हैं और फिर वो ग्रीसी हो जाता है। सो ये हमने रख दिया। अब हमने क्या करना है <laughs> नाज़रीन, अभी हमने ये करना है, गर्मी बहुत है नाज़रीन, गर्मी बहुत ज़्यादा है। Oh my God, it's too hot to bear it. अच्छा ये कर दिया। अब इसके बाद ये चिकन जो है ना, इसमें मैं अब आपको बताती हूँ ट्विस्ट, कैन वी ट्विस्ट. ये देखें, इसके अंदर हम डालेंगे दही। दही मेरा फेवरेट है, टमाटर ना हो किसी भी हांडी के अंदर आप दही डाल देना आधा कप एक कप, तो उसकी गरेबी जो है ना वो टमाटर की तरह ही बनेगी। अब हम इसमें डालेंगे इसी चिकन में, ये हमने डाला है दही आधा कप के बराबर। सुबह हो जाएगी अगर इस तरह डाला तो। ये चार पाँच और छः, और थोड़ा सा बचाएंगे हम रायते के लिए। रायता जो है ना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अंदर अब हम डाल देंगे बिरयानी का मसाला, हाँ हाँ, और इसमें डाल देंगे एक अदद एक टीस्पून ये नमक, ताकि इसके अंदर फ्लेवर आ जाए, लेकिन थोड़ा सा नमक हम इसको cooking के दौरान डालेंगे क्योंकि चावलों में नमक नहीं है। इसको हमने मिक्स करना है, स्पैचुला से आप मिक्स कर लें इसको, ये देख लें, ये मिक्स किया हमने अच्छी तरह। इसको पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। मैंने इसलिए किया है कि जब आप डायरेक्टली मसाला ड्राई डालते हैं ना तो तेल के अंदर वो जल जाता है, तो उसकी वजह से वो फ्लेवर किल हो जाता है। तो इसलिए कोई भी चीज़ आप मसाला जो है ना उसको थोड़े से दही में डालें या पानी ऐड कर लें तो उससे मसाला जो है ना उसका जो है ना फ्लेवर बहुत अच्छा होता है। दो चम्मच और डालते हैं बच्चों, कोई बात नहीं है। एक और दो। नाजी मुंह में पानी आ रहा है आज, इतना मज़ा आएगा, बिरयानी खाएंगे खूब सारी। ये देखें, ये हमने अच्छी तरह इसको मिक्स कर लिया, मिक्स मिक्स मिक्स। और इसमें एक अदद नींबू लीमू भी शामिल कर लेंगे, लेकिन प्लीज़ उसकी वो निकाल लें, वो जो गुठलियाँ होती हैं। कॉल करें zero five one four one zero double two four nine. आज का सवाल है कि कॉलेजेस का शहर किस शहर को कहा जाता है। एक अदद इसमें नींबू निचोड़ के डाल दिया मैंने। आए हाय हाय, हाउ यमी। दिल चाह रहा है कच्ची खा जाऊं, वैसे खा तो नहीं सकते लेकिन दिल चाह रहा है। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। मेरी प्यारी सी बेटी, क्या हाल है आपके?
हाँ थैंक यू. मैं ठीक ठाक भाई साहब, आप सुनाएं कैसे हैं, खैरियत से हैं?
बेटा अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपके पूरे चैनल के कारकुनों को सलामत रखे, सबको मेरा बहुत ज़्यादा दुआएं, बहुत ज़्यादा सलाम।
खैर मुबारक, खैर मुबारक कह रही हूँ, बहुत बहुत वालेकुम सलाम सर। ठीक,
ख़ास तौर पर जिन कैमरामैन हजरत की कल अल्लाह ताला ने साहबजादी अता फरमाई, मैं उनको बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि ये अल्लाह जब बेटी आती है घर में समझ लो अल्लाह के रसूल का सलाम आता है।
बिल्कुल बेशक बेशक, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा,
बेटियां तो अल्लाह की रहमत होती हैं, शुक्र है मेरे मालिक का जिन्हें रब बेटियां देता है।
है ना,
अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करता हूँ जिन्हें रब बेटियां देता है। मुझे खुद अल्लाह ने सात बेटियां अता फरमाई और आठवीं आप हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, कैसे हैं, कैसी तबीयत है आपकी?
अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, बड़ा अल्लाह का करम है, बड़ा अल्लाह का शुक्र है। मैं जब भी दोपहर में लीमू पानी में डालकर पीता हूँ तो मुझे डॉक्टर खावर या बहुत ज़्यादा याद आते हैं।
ओ यस,
और हर रोज़ मैं, क्योंकि उन्होंने पाबंदी के साथ कहा था हर रोज़ एक लीमू आपने पानी में डाल के पीना है। वो मतलब मुद्दत गुजर गई जब से मैं आज तक मुकम्मल तौर पर बिला नागा पी रहा हूँ और उनको याद करता हूँ और उनको।
बिल्कुल बिल्कुल। ओ वाकई में उनकी बड़ी प्यारी बातें थी और बड़ी सिंपल बातें थी, और ये कि ऑब्वियसली उनको उनकी बातें आपको याद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आई साहब, थैंक यू सो मच,
बड़े वाजिब एहतराम शख्स थे, बड़े प्यारे शख्स थे। बेटा आपका लिबास बहुत खुश रंग है।
थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आई साहब, सो स्वीट ऑफ यू, आपको अच्छा लगा।
भाई साहब, भाई साहब चले गए, कॉल ड्रॉप होगी। Thank you so much. हाजी असगर साहब थे फ्रॉम अटक और उनकी पूरी फैमिली को मेरा पूरी टीम का ख़ास सलाम। वापस आ जाते हैं नाज़रीन इस पे कराची बिरयानी पे। अच्छा इसको थोड़ा सा, अच्छा इधर का जो है ना वो प्रेशर जो है कम है। <laughs> हम पता है अभी ब्रेक पे किससे हंस रहे थे, अल्लाह बख्शे वो क्या कहते हैं गफ़ार अली खानज़ादा साहब डॉक्टर, वो थे उस प्रोग्राम में। तो उसमें वो जो कॉलर है ना हमारे, आई थिंक कहाँ से टेक्सला से कॉल करते हैं, कभी कभी तो मिला करो, कभी कभी तो उठा करो, कभी कभी तो बैठा करो। उन्होंने कहा था कि वो इंशाल्लाह अपनी फिल्म, पता नहीं कौन सी फिल्म के लिए गाना होगा, लेकिन ये कि कभी कभी तो, कभी कभी जैसे ही आता है ना लफ्ज़ तो उनका गाना याद आ जाता है। और हमारी कैमरा <laughs> टीम इतनी, और मुझे याद है वो शो, उसमें बाद में गफ़ार साहब हम लोगों ने खाना खाया था। कुछ चीज़ें होती हैं नाज़रीन वो आपके साथ साथ रहती हैं ना। अपने शो में ऑब्वियसली खार भाईजान अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, और डॉक्टर गफ़ार अली खानज़ादा को मैं हमेशा मिस करती हूँ, स्पेशली जब मैं खाना टेस्ट करती हूँ। सो उनका जो एक ऑरा था ना बहुत ज़बरदस्त था। अच्छा ये वापस आते हैं, ये देखें नाज़रीन, ये क्यों नहीं लाल हो रहे, इतना टाइम लगा रहे हैं लाल होने में। ये तेज़ वाला चूल्हा नाज़रीन, मेरा जो पुराना स्टूडियो था ना उसमें मेरा चूल्हा मुझे इतना याद आता है। उफ अल्लाह, इसको बंद करें। वो ज़रा बिगर था ना, I like like elongated things. एक हमारे साथ कॉलर हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम मिशी, कॉलेजों के शहर लाहौर से रोजीना बात कर रही हूँ।
अच्छा कैसी हैं आप रोजीना, खैरियत से हैं?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने सोचा कि अपने सवाल का जवाब भी अपने तारुफ में ही दे देती हूँ।
अरे ज़बरदस्त, कैसी हैं सब, खैरियत है?
जी अल्हम्दुलिल्लाह। बस मिशी, इस मॉर्निंग शो में तो मुझे बहुत अच्छा लगता था। ये टाइम थोड़ा मेरे घर में डिनर टाइम होता है तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है, फिर भी मैं करती हूँ। इसी वजह से कल जो गाना मैंने उस्मान रईस से बोला था और उसमें उसमें वो वर्ड मुझे भूल गया था, मगर मैं मेरी तरफ से उन्हें मेरी तारीफी कलमात पहुंचा दीजिएगा कि उन्होंने बहुत अच्छा गाया, बहुत दिल खुश हुआ।
हाँ हाँ। नहीं माशाल्लाह, पता है क्या, उनको तो कोक स्टूडियो में जाना चाहिए, इतनी ज़बरदस्त आवाज़ है उनकी,
बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छा गाते हैं। और जो गाना मैंने, मेरा वो वर्ड गलत था कि हम प्यार में जलने वालों को चैन कहाँ आराम कहाँ, हाँ तो वो मैंने जलने की जगह मरने उन्होंने वैसे ही गा दिया।
है ना?
बहरहाल बहुत शुक्रिया मेरी तरफ से।
<laughs>
और मिशी, इसके अलावा आपके तो गेस्ट तो खैर अभी नहीं आए हैं, तो सवाल का जवाब तो वही लाहौर है, कॉलेजों का जो शहर है वो लाहौर है।
ओके। अच्छा आज का जो हमारा थोड़ा सा गुफ्तगू होगी ना वो थोड़ी सी ज़रा सोशल इश्यूज पे होगी, ख़वातीन के हवाले से। तो आप पहले से अगर कोई सवाल बता दें तो मैं उनसे आपके तवस्सुत से पूछ लूँगी।
हाँ, ख़वातीन के प्रोटेक्शन के हवाले से।
जी जी बिल्कुल।
और एक तो खैर पोइटेस आएंगी, वो तो मेरी फेवरेट गेस्ट होंगी।
तो अल्लाह करे आपको उस टाइम मिल जाए कॉल तो फिर तो बहुत अच्छा हो जाएगा।
<laughs> अच्छा चले, उस टाइम थोड़ी मुश्किल होती है मिशी, मैं पहले अपना शेर सुना दूं।
सुनाए सुनाए इरशाद।
मेरा शेर है आज का, तुम्हारे नाम से सब लोग मुझको जान जाते हैं।
आहा, वाह वाह।
तुम्हारे नाम से सब लोग मुझको जान जाते हैं, मैं वो खोई हुई एक चीज हूँ जिसका पता तुम हो।
वाह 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 वाह, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त, वेरी नाइस रोजीना।
और मिशी और मिशी मुझे थैंक यू सो मच। और मिशी मुझे हलीम बनाना है घर में, तो आप और काइंडली वो प्लीज उसकी रेसिपी भी कभी।
हलीम आसान तरीका बताऊंगी हलीम का, मेरी कजन को भी बड़ा पसंद आया था, वो कहने की भाई तो ये आसान बताया आपने तरीका।
हाँ हाँ, नहीं मिशी आपने वो वाला करना है जरूर। आप एज ऑलवेज आप अच्छी लगती हैं हर चीज में।
Thank you.
और हस्बैंड को ना पेंसिल हील पसंद है, वो पहन के आया करें ज्यादा वेस्ट नहीं पसंद।
जी जी, मैं यूजुअली पेंसिल हील पहनती हूँ, लेकिन ये क्योंकि मैच कर रही थी ना इसके साथ, तो इस वजह से मैंने फिर सोचा कि मैचिंग ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया हमारी प्यारी सी कॉलर फ्रॉम लाहौर रोजीना। इंशाल्लाह हलीम जो है वो नेक्स्ट वीक ज़रूर बनाऊंगी नाज़रीन। इसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिया। आए हाय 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 हाय, उफ, दिल चाह रहा है कोच्चा खाएगा मैं, कच्चा। ये देखें इसको आपने, अब जो हमने इसका जो पूरा ये बिरयानी के लिए जो हम चिकन कर रहे हैं ना, इसको आपने ये देखें दही डालने से ये हुआ है कि ये इतनी गुई हो गई है कि जब हम इसको तय डालेंगे तो वाह कमाल हो जाएगा, कमाल हो जाएगा। अब इसमें थोड़े से टमाटर डालते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये टमाटर डाल दिए। अब मैं थोड़ा सा इसमें नमक शामिल करूंगी क्योंकि नमक चावलों में नहीं होगा। ये हमने नमक डाल दिया और साथ साथ मैंने क्या किया है, रायता। अब इसको थोड़ा सा कवर करेंगे, इसके थोड़ा सा कुक हो जाए उसके बाद हमने ये आलू शामिल करके इसको हल्की आंच पे एटलीस्ट पंद्रह मिनट तक अच्छी तरह कुक कर रहे हैं। उसके बाद हम इसको जो है असेंबल करेंगे, इसका जो भी तय लगती है वो। अब आप देख लें, एक सेकेंड, चमचा, ये मैंने रायता भी बना लिया है, हरी मिर्चें, प्याज, टमाटर, और इसमें बस एक चीज़ और रह गई है, हरा पुदीना। एक सेकेंड, पुदीना डालते हैं अपनी बास्केट में से, और उसके बाद इसके अंदर थोड़ा सा नमक और ज़ीरा। ज़ीरा नाज़रीन मेरा फेवरेट। किधर गई छुरी, किधर गई? हाँ कहाँ है? सॉरी। <laughs> हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी,
वालेकुम अस्सलाम।
कौन बोल रही हैं?
ज़रनाब बोल रही हूँ इस्लामाबाद से।
इस्लामाबाद से महनाज
ज़रनाब।
जरनाब। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? बेटा बोले आगे से।
हेलो जरनाब, जरनाब कहाँ है? चली गई नाज़रीन, जरनाब चली गई हैं। ये देखें, हाय हाय हाय, नमक डाला है इसमें, ज़ीरा बस डालना है, वो बेशक मैं ब्रेक में डाल लूँगी। ये हम इसमें इसमें थोड़ा सा मैं पानी शामिल कर रही हूँ, थोड़ा सा गाढ़ा है, थोड़ा सा हल्का सा, और इसमें आपने डालना है ज़ीरा। या वो मेरी इतनी अच्छी अलमारी होती थी ना नाज़रीन पुराने किचन में, आई रियली मिस इट। उसमें आराम से मैं निकालती थी, अब मुझे इधर पता नहीं है कि गुलदाद भाई ने चीज़ें कहाँ रखी हैं, you know. ये हमने बना दिया ये। अब इसको हमने थोड़ा सा क्लीन कर रहे हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जब आप सर्व करें ना, चाहे इवन घर वाले हों, ज़रूरी नहीं कि मेहमानों के लिए आपको ऊपर से नीचे कलबाजियाँ खानी होती हैं, आप अपने लिए भी जब बनाएं ना तो you have to be very very you know presentable. ये हमने बना लिया रायता। सब्ज़ी की टुकरिया जो है इसको हम पीछे रख लेते हैं इधर। और अब जो है ये देखें, ये देख लें, अब हमने टमाटर इसमें शामिल किए थे, ज़बरदस्त इसकी लुक आ रही है, ये देख लें। अब इस स्टेज पे मैं हरी मिर्चें शामिल कर दूंगी और कटी हुई भी डालेंगे, और जो ये बग़ैर कटी हुई है यानी कि सिर्फ डंडी आपने निकालनी नहीं है, उसको स्लिट करना है, ये भी ज़रूर जाएगी, इससे बहुत मज़ा आता है। ये हो गया। एक हमारे साथ कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
हेलो सलाम अलैकुम।
जी जी वालेकुम सलाम। कौन बोल रहे हैं?
अनवर शाह बोल रहा हूँ सऊदी अरब अलबाहा से जी।
सऊदी अरब से?
सऊदी अरब अलबाहा से जी।
कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल ठीक ठाक।
क्या कहना चाहेंगे?
प्रोग्राम तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चल रहा है आपका।
प्रोग्राम ज़बरदस्त है? क्या आपको अच्छा लगा है प्रोग्राम में, बताएं मुझे।
बिल्कुल फर्स्ट क्लास। जी
आपको प्रोग्राम में क्या अच्छा लगा है?
पूरा प्रोग्राम हमको अच्छा लगा हुआ है। मैं
पूरा प्रोग्राम अच्छा लगा है?
जी जी।
अच्छा, तो आपकी कोई फरमाइश है कोई नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह आप सऊदी अरेबिया से कॉल करें अनवर शाह साहब, तो कुछ बनवा बनाएं बनाएं आपके लिए फिर अगले हफ्ते।
अगले हफ्ते तो हमारे लिए तो चिकन कढ़ाई बनाना चाहिए बस, या या चरसी या चरसी टिक्का बनाना है, पेशावरी चरसी टिक्का।
चिक चरसी टिक्का, आहा, चरसी टिक्का के लिए फिर ऐसे तो नहीं होना पड़ेगा।
<laughs> जी, चरसी टिक्का, चरसी टिक्का और या चिकन कढ़ाई स्पाइसी।
ठीक है, नहीं फिर मटन कढ़ाई है ना, चिकन कढ़ाई तो मतलब फिर आपके लिए फिर मटन कढ़ाई बनाते हैं।
अब मटन कढ़ाई, मटन कढ़ाई ज्यादातर लोग बनाते हैं, लेकिन हम खुद चिकन कढ़ाई बहुत पसंद करते हैं।
ठीक है अनवर शाह, मैं आपका सऊदी अरेबिया अनवर शाह, सऊदी अरेबिया अनवर शाह, सऊदी अरेबिया अनवर शाह।
जी
ठीक है, आपके लिए चिकन कढ़ाई और चरसी टिक्का टिक्का बनाएगा आपके लिए।
जी।
उसके लिए क्या उसमें कुछ डालना पड़ता है ताकि आप बाद में डस गिर जाए खा के?
नाम देखे नाज़रीन, चरसी टिक्का। वैसे मैं अब, अब मैंने कभी लिया नहीं, अब इन्होंने कॉलर ने नाम लिया तो मैं जब पेशावर गई थी ना, वो डमास वाला शो कर रहे हैं, तो वहाँ पे ना रास्ते में हर जगह हर जगह मैंने कहा यार ये खाते हैं। उसके बाद हम झूमले ज़मीन झूमले आसमान। अच्छा नाज़रीन, अगर शहबाज भाई ये दिखा देना इसका जो इसकी लुक है, उसके बाद इसमें मैं आलू डालूंगी, फिर उसके बाद हम लोग तुमसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग वो सुनेंगे। ये देखें, look at the flavour of this, you know it's rocking. ये देखें, अब हमने डाल दिया इसमें आलू, अब ये पकेगा पकेगा। साथ साथ आपने किचन को भी साफ रखना है। ये देखें, अब हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसको अच्छी तरह मिक्स किया। इसमें थोड़ा सा पानी डलेगा ताकि ये जो आलू हैं ये भी सेमाए गल जाएं। बाकी जो है जब दम पे हम रखेंगे इसकी तह लगा के, बाकी उसमें सारा इंशाल्लाह गल जाएगा। ये अब हमने रखा, इसमें थोड़ा सा पानी शामिल किया, ये डेढ़ कप के बराबर पानी शामिल किया और इसको मैंने कवर करके दरमियानी आंच पे अब इसको रख देंगे। गेस्ट बेशक हों लेकिन उस वक्त फिर मैं तह लगा दूंगी, इट्स नॉट अ प्रॉब्लम. तो ये हमारा मेन जो आ, कराची बिरयानी की तैयारी है वो पूरी हो गई है। ये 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 हमने इधर रख लिया, ये हमने तह लगानी है और और क्या लगाना है, ओके बस ये चावल इधर आ गए। एंड इसके बाद दैट्स अबाउट इट. उसके बाद ऑयल भी रख लेते हैं क्योंकि थोड़ा सा जो ये इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ऑयल पहले से डाल रही हूँ, जो बहुत ड्राई चावल है क्योंकि इस पर हाँ ये ऐसे एक्चुअली ड्रिजल करता है इसमें। ये जब आप कोई इटालियन डिश बना रहे हो तो आपको ये वाली बॉटल जो है ये काम आती है पाकिस्तानी के लिए, तो सुबह हो जाती। इसको हमने अच्छी तरह इस तरह मिक्स कर लिया चावलों को ताकि उसकी ड्राइनेस जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और थोड़ा सा मैं इसमें फ़िलहाल हल्का सा थोड़ा सा आधा टीस्पून दूध भी डाल रही हूँ। इसको हमने लेके रख दिया। अब हमने क्या करेंगे, इसकी तह लगाएंगे, लेकिन जब चिकन इंशाल्लाह बन जाएगी उस वक्त करेंगे, क्योंकि अभी चिकन थोड़ी सी कच्ची है और आलू भी कच्चे हैं। आप बेशक बॉइल्ड आलू जो है बॉयल करके और उसके बाद तह में डाल सकते हैं, लेकिन फिर वो टूटने के बहुत डर होता है। तो इसलिए आई होप आज की रेसिपी जो है मिस्टर यासिर एंड पेशावर से कौन थे, शफीक साहब, शफीक साहब को आज की जो है पसंद आई। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू. एक हमारे साथ कॉलर है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम शफीक साहब।
क्या हाल है? ठीक ठाक?
ठीक ठाक शफीक साहब, आप सुनाएं कैसे हैं, खैरियत से हैं?
खैर है, पेशावर चमकनी से बस नाम ने तो आप लिया, मैंने जगह बता दिया।
अच्छा अच्छा, कैसे हैं सब, खैरियत है?
और और खैर है, बस अभी मैं काम से आया, तकरीबन पाँच आठ मिनट हो गए।
अच्छा
यूं करके मैंने खैबर के बाद K2 लगाया तो आपका प्रोग्राम जारी था। चिकन मेरे ख्याल में कड़ी में डाली थी।
अच्छा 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 अच्छा,
आ, बस आज मुझे वो कल भी मुझे याद है तुमने वो जो आप कचालू या गर्म चीज मुंह में डाला तो एक दिन काल आया था वो डॉक्टर गफार खान ज़ादा अल्लाह उनको जन्नत फिरदौस में जगह नसीब अता फरमाए।
आमीन आमीन।
तो उस टाइम गर्म चीज उसने मुंह में डाले ऐसे कर रहा था और कह रहा था कि वो काल में कर कर है, बस वो मुंह में उसका खुशतान इसलिए बोला, तो वो वो दिन आज भी बहुत याद आए।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल।
जब आप गर्म चीज मुंह में डालते हैं ना, वो पख्तू کې مونږ وایو چې یو کور ته مېلمه لاړو، هغه ګرم کچالو خوله کې واچولو، نو هغه کور بر یې کتل، وایي څه کې؟ هغه کوربه ورته ویلې، وایي یاره ستاسو دې چت کې د لرګي شمارمه چې څومره دي.
हैं शफीक साहब क्या कह रहे हैं? What you saying? पता नहीं क्या बोल रहे थे शफीक साहब। कॉल आ रही है नाजी, प्लीज कॉल ना करें, मैसेज करें। हेलो, ठहरो, हेलो हेलो, वालेकुम कौन कौन? फ्री कॉल का ये मतलब है कि आप दबा दब कॉल करें। ओके नाज़रीन, मैं अच्छा मैसेज पढ़ लेती हूँ। मैं अता इलाही चित्राल से, मैं आपका प्रोग्राम बहुत शौक से देखता हूँ। अगले हफ्ते मेरी फरमाइश में चिकन कढ़ाई बनाएं। ओके, सऊदी अरेबिया से भी चिकन कढ़ाई का आया, इनका भी आया। City of colleges is Lahore, Shahbaz Saleem from Islamabad, your show is very nice, बहुत बहुत शुक्रिया। हरीपुर से फैसल बात कर रहा हूँ, सवाल का जवाब है एबटाबाद और शो बहुत अच्छा है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम Mishi, you looking nice always, Ayan Awan from Abbottabad, thank you so much जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और K2 प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत शुक्रिया। अब नाज़रीन, अच्छा ये मैंने खोला दुपट्टा, पता है क्यों है? मैं आपको दिखाना चाह रही थी कि जो जगसारा के दुपट्टे हैं ना, दे आर ब्यूटीफुल। ये प्योर शिफॉन का दुपट्टा है और ये अगर आप इस तरह भी लेना चाहें, ए ठहरे, ऐसे भी लेना चाहें तो आप ऐसे भी लें। और this is very beautiful dupatta. आजकल डिज़ाइनर्स यूजली दुपट्टा नहीं बनाते, मैंने कहा आपको दोनों स्टाइल से दिखा दूं कि इस तरह भी आप दुपट्टा जो है प्यारा लगता है ट्रेडिशनल स्टाइल में। और दुपट्टे पहना करें शलवार कमीज़ के साथ प्लीज़। खूबसूरत सा सॉन्ग है, तुम मुझसे पहली सी मोहब्बत, मेरे महबूब ना। कम बैक नाज़रीन, वापस आ चुके हैं। तो इस वक्त हमारी गेस्ट भी मौजूद हैं, आ चुकी हैं, वो सारे यूज टू हो गए हैं अब मेरी कोई ना कोई इस तरह की बातचीत जो मैं जो दो चार हो जाती हूँ। सो आप लोग कॉल कर सकते हैं, उसके अलावा मैसेज कर सकते हैं zero double three five four triple eight four three four पे। और आज का सवाल है कि Pakistan के किस शहर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है, इस पे आप बता सकते हैं। Zero double three five four triple eight four three four पे मैसेज भी कर सकते हैं। आज की जो मेरी पहली मेहमान है, आज ख़वातीन के हवाले से जो प्रोटेक्शन के हवाले से कोई बिल पास हुआ है नहीं हुआ, और आजकल जो तशद्दुद के वाक़यात आप देख रहे हैं और सुन रहे हैं ख़वातीन के हवाले से, उसके ऊपर भी इंशाल्लाह बात करेंगे। सो आप लोग भी हिस्सा ले सकेंगे, कोई आपका सवाल है तो आप भी पूछ सकते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं Deputy Coordinator in Punjab Women Protection Authority, प्यारी सी पलवशा अफराज अब्बासी। अस्सलाम वालेकुम पलवशा, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम। अल्लाह का शुक्र।
Welcome on the show.
<laughs> Thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाएँ।
Thank you.
Thank you. और अगली जो मेरी मेहमान हैं वो बहुत ही खूबसूरत पोइट्री जो है करती हैं और साथ साथ एजुकेशनिस्ट हैं। पहले भी शो में आ चुकी हैं जब मॉर्निंग शो में करती थी और मुझे बड़ी खुशी हुई है कि आज भी वक्त निकाल के आई हैं। बहुत ही प्यारी सी Shazia Akbar, अस्सलाम वालेकुम, welcome on the show.
वालेकुम सलाम। Thank you Mishi.
कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से?
शुक्र अल्लाह पाक का, सब खैरियत।
तो आपसे हम ज़रा शेर व शायरी, बल्कि ऑब्वियसली इस वक्त तीन ख़वातीन हैं और जितनी ख़वातीन देख रही हैं प्रोटेक्शन के हवाले से जो आजकल तशद्दुद के वाक़यात हो रहे हैं बहुत ज़्यादा बढ़ बढ़ गए हैं, उसकी वजूहात मैं आपसे भी ज़रूर पूछूंगी।
ज़रूर।
सबसे पहले पलवशा, ये जो अभी एकदम से एक वेव आई है ब्रूटल किस्म के जो वाक़यात पेश आ रहे हैं जो कि बड़े संगदिली से भरपूर है
बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा।
और ये एकदम से शुरू हुआ है, तो इसकी क्या वजह क्या है इसकी?
और अच्छा, मुझे ऐसा लगता है कि होता ये है, यूजुअली होता रहता है, लेकिन अ, क्योंकि हर चीज़ सोशल मीडिया पे हाईलाइट नहीं हो जाती तो इसलिए हमें बहुत कम चीज़ों का पता चलता है, वरना हर चार घर में एक घर में डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा होता है।
ठीक है, एनी आइडिया कि इसके रीज़न क्या हैं जो आपको पता लगते हैं?
इसके रीज़न्स देखें, एक तो रीज़न ये भी है कि जो हम लोग सज़ाएँ टाइम पे नहीं देते। अगर हमारी सज़ाएँ टाइम पे होना शुरू हो जाए तो ये चीज़ें बहुत जल्दी रुक भी सकती हैं।
ये मेरा एग्जैक्टली ये पॉइंट होता है कि जब सज़ा नहीं मिलती तो लोगों को शय मिलती है, उनको पता है कि वो बेल पे चले जाएंगे और you know एक हमारा सिस्टम बहुत वीक है।
बिल्कुल। एग्जैक्टली। हम्म। बिल्कुल ऐसा ही होता है। देखें, एक केस होता है उसमें इतना टाइम लग जाता है अगली सज़ा होते होते कि जो नेक्स्ट क्रिमिनल होता है उसको भी एक आइडिया होता है कि भाई पहले के साथ क्या हुआ है जो मेरे साथ हो जाएगा। तो हमारी सज़ाएं बहुत टाइम पे होनी चाहिए ताकि इस तरह के केसेस बहुत जल्दी रोके जा सकें।
और आई आई थिंक वो पहला केस में बहुत हाइप होती है, फिर वो डाई डाउन हो जाता है, उससे आपका जो एक अटेंशन है वो डाइवर्ट हो जाती है और इसी तरह अगले से अगले आता है।
बिल्कुल। हम्म। हो जाती है, बिल्कुल। एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसा ही होता है।
अभी जो ये एक वाक़या पेश आया था उस्मान मिर्ज़ा वाला, अब देखें वो ज़ाहिर जाफ़र वाला आया तो पिछले वाले वीक पड़ गया।
जी बिल्कुल। हम्म। न, वो वीक पड़ गया, फिर उसके बाद अब एक नेक्स्ट आ गया, फिर उसके बाद नेक्स्ट आ गया। देखिए, अगर सज़ाएं टाइम पे होना शुरू हो जाएंगी तो हम लोग बहुत सी ऐसी चीज़ों से बच सकते हैं, और जब सख्त सज़ाएं होंगी तब।
तो what is the तो ये ये जो मॉडिफिकेशन है जो हमारे जुडिशल सिस्टम है, इस पे मॉडिफाई करने के लिए क्या कोई इकदामात हो रहे हैं?
हो तो रहे हैं, ज़ाहिर है काफ़ी इकदामात पहले भी हुए हैं, अभी भी हो रहे हैं, लेकिन उस चीज़ पे अ, अमल दरामद नहीं हो रहा, उस चीज़ पे अ, लोग जो है उस चीज़ को फॉलो नहीं कर रहे।
हम्म हम्म
मतलब देखें, अ, अब जिस तरह हम लोग का ये है पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी, हमारा बिल ये काफ़ी पहले से पास हो चुका था, लेकिन अब उस पर लोग अमल नहीं कर रहे।
हम्म
काफ़ी लोग इस चीज़ को सीरियस भी नहीं लेते और काफ़ी लोगों को इस बात के बारे में पता भी नहीं है कि वुमेन का एक जो बिल है वो पास हुआ हुआ है।
हम्म एग्जैक्टली।
बिल्कुल, काफ़ी लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है।
अब अब देखें वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो रेपिस्ट है उनके लिए केमिकल कैस्ट्रेशन का कहा था, वो भी कहने तक ही रह गया, ऐसा हुआ नहीं क्योंकि रोज़ इस तरह के वाकयात आ रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म, हुआ भी नहीं। और फिर जब देखें ऐसी जब सज़ाएं, ऐसी सज़ाओं की बात की जाती है तो हमारे ह्यूमन राइट्स वाले भी फिर आ जाते हैं कि नहीं ऐसी सज़ाएं नहीं देनी चाहिए ये वो।
लेकिन होनी चाहिए, आई गेस बहुत ज़रूरी है। जो आजकल के हालात जा रहे हैं, अगर सख्त सज़ाएँ नहीं होंगी तो ये चीज़ें हमारी रुक भी नहीं सकती, बहुत बढ़ जाएंगी।
रुकेंगी नहीं और फिर ये और बढ़ जाएंगी, बढ़ जाएंगी।
बिल्कुल।
अब मैं आपसे भी ज़रूर पूछूंगी बिफोर आपकी खूबसूरत शायरी भी सुनी सुनेंगे कि ये आपके ख्याल में इन वाक़यात के बढ़ने की क्या वजूहात हैं?
देखिए मिशी, मैं बीइंग एन एजुकेशनिस्ट भी और बीइंग अ वुमेन भी मैं ये महसूस करती हूँ और मैं बरमला कहना भी चाहूँगी कि देखिए तालीम बेशक हम बज़ाहिर कहते हैं बहुत सारे तालीमी इदारे हैं, हम जो है बच्चों को आला तालीम जो है उसके लिए बाहर भी भेजते हैं, यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन तालीम के साथ तरबियत का जो पहलू है वो बुरी तरह से इग्नोर हो रहा है और उसको इग्नोर हम इस माशरे के अफराद जो हैं वो ख़ुद भी कर रहे हैं, बहैसियत पेरेंट भी कर रहे हैं इग्नोर इस एरिया को, और बहैसियत उस्ताद भी।
हम्म हम्म हम्म
हमारी दर्सगाहें जो हैं वो बजाय इसके कि वो तरबियत गाहें ही रहें और वहाँ पर एक देखें एजुकेशन इज़ समथिंग के मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर है आपकी। अगर आपकी पर्सनैलिटी में पॉजिटिव जो है वो चेंजेस नहीं आती, it means you are not educated.
बिल्कुल।
आपका यानी आप उन लोगों में से हैं जिनका तालीम भी कुछ नहीं बिगाड़ सकी।
हम्म
तो एक बच्ची को सोसाइटी में किस तरह से मूव करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हम ये नहीं कह सकते कि मुआशरा सारे का सारा ऐसा हो गया है या मुआशरे में नेगेटिव कैरेक्टर्स बहुत ज़्यादा हैं। जब कोई वाक़या होता है तो एक लोगों का फौरी रिएक्शन सामने आता है, वो रिसर्च बेस्ड नहीं होता, उसके पीछे हमें रियलिटीज़ जो है उतनी ज़्यादा हमें पता नहीं होती, जो जो रियलिटीज़ सामने आती हैं। मैं थोड़ी देर पहले मैं और पलवशा बैठे हुए थे तो मैं इनसे इसी मौजू पर डिस्कस कर रही थी। मैं तब भी ये कह रही थी कि देखिए जैसा मतलब जो भी हमें रिएक्शन सामने आता है ना उसके पीछे कोई एक्शन तो होता है।
हम्म
मैं इनसे ये कह रही थी कि मैं और आप अपनी फैमिलीज़ के साथ या वैसे भी अपने फ्रेंड्स के साथ जब किसी पब्लिक प्लेस पे जाते हैं तो क्या किसी भी शख्स को ये जुर्रत हो सकती है कि वो हमारा पल्लू खींचे? क्या किसी शख्स को ये जुर्रत हो सकती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा कोई बहुत ही बिगड़ा हुआ हो तो वो आवाज़ कसेगा और उसको अगर प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं मिला, इग्नोर कर दिया तो वो अपनी राह ले लेगा।
हम्म
जहाँ पर कुछ लोग बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहते हैं कि ये सारा जो वहाँ पे जम्मे गफ़ीर था उन सब ने, यानी मीनार Pakistan के बाद जी, तो अगर उस वाक़े के तनाज़ुर में भी हम देखें तो कोई भी शख्स जो है इस तरह से पब्लिक प्लेस पे किसी भी खातून को इस तरह से हरासा नहीं कर सकता, करना भी नहीं चाहिए।
आप मीनार Pakistan की बात कर रहे हैं, ओके, वाकया जो था।
लेकिन हमें बीइंग अ फीमेल भी कुछ हमारी अपनी भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ हमारी वैल्यूज़ हैं, कुछ हमारी नॉर्म्स हैं, कुछ हमारी अकदार हैं, मशरकी अकदार हैं, हमें उनको भी थोड़ा सा अगर हम पेश नज़र रखें तो मेरा ख्याल है कि हर किसी को इस तरह से ज़रूरत नहीं होती। हम खुद थोड़े से अगर अगर अपने बॉडी लैंग्वेज से, अपने जेस्चर से, अपने एक्सप्रेशन से कुछ ऐसा मैसेज कन्वे करेंगे कि दूसरे को इतनी इजाज़त मिलेगी या इतना हौसला मिलेगा, तो फिर वो देखा दाखी अगर एक ने आ, कोई माइनर सा मतलब काम किया तो दूसरा उसकी देखा दाखी उससे दो कदम आगे बढ़ने को कोशिश करेगा, तीसरा दस कदम आगे बढ़ने, कोई पल्लू खींचेगा, कोई हाथ पकड़ेगा, तो बात कहाँ तक चली जाएगी।
हम्म हम्म। और और फिर इसी को कहते हैं मॉब अटैक, कि जब आप मॉब में फंस जाते हैं तो फिर वो एक आपको बे, चार जो है शायद आपको बचा रहे होते हैं और वो भी उसी में फिर शामिल, क्योंकि वो घसीटा घसीटी हो रही होती है।
जी। बिल्कुल। दुरुस्त गलत की पहचान खत्म हो जाती है। हाँ जी। रगड़े जाते हैं। बिल्कुल ऐसा होता है।
सो, पलवशा, ये जो अभी मीनार Pakistan वाला केस हुआ, अभी सुनने में आ रहा है कि वो अभी निशानदेही होगी कि वो ऐसे में निशानदेही हो सकती है कि आपको पता लगे कि कौन से आदमी थे जो आपके के साथ क्या कर रहे थे?
जो ज़ाहिर है जो वीडियोस और पिक्चर्स में है वो तो पहचाने जाएंगे और पार्क में भी काफ़ी कैमरास वगैरह थे, ज़ाहिर है पहचाने तो जाएंगे, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि सब ही सब पकड़े जाएंगे।
हम्म हम्म हम्म
बट द थिंग इज़ उस उस सारे सिनेरियो के बारे में भी मैं हमेशा यही, वो हो या कोई भी हो, आ, मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि कभी भी आप विक्टिम को ब्लेम मत करें।
हम्म
देखिए, क्योंकि मैंने काफ़ी इस चीज़ के बारे में बोला भी था और फिर सब ने मुझे बैकलैश भी किया कि आप तो बहुत उसको सपोर्ट कर रही थी, ये सब प्री प्लान था सब कुछ। देखिए, प्री प्लान था या जो कुछ भी था, लेकिन ये कोई भी प्लान नहीं कर सकता कि कोई आके मुझे हैरेस करे, कोई आके मुझे खींचे या मुझे उछाले या जो कुछ भी करे या कपड़े फाड़े।
या कपड़े फाड़े आप, बिल्कुल।
एग्जैक्टली। अब उसके साथ एक चीज़ बुरी हो गई तो आप उसको बार बार ब्लेम मत करें कि तुम वहाँ पे क्यों गई थी। वो इस इंटेंशन से बिल्कुल नहीं गई होगी कि भाई वहाँ पे आके लोग मेरे साथ इस तरह की हरकत करें।
एंड सॉरी आपकी बात कट रही है, मैं ज़रूर ये कहूँगी कि देखिए कोई प्लान ठीक है, आप अपने टिकटॉक के वीडियोस के लिए प्लान करके गए या कुछ, लेकिन आपने शायद ये दूर अंदेशी नहीं थी क्योंकि आपका एक्सपीरियंस वीक था कि तीन चीज़ें जो थी वो आपने दर नहीं सोची कि अगर ऐसा हो तो फिर क्या हो, एक्सट्रीम हो सकता है।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल। एग्जैक्टली। बिल्कुल।
फिर आपको मॉब मॉब का मतलब ही है, तभी आप देखें जितने स्टार्स होते हैं वो उनके गार्ड्स होते हैं साथ में, बड़े बड़े स्टार्स वो जब पब्लिक में जाते हैं
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। देखिए मिशी, इसमें ना
बिल्कुल, लोग उन्हें
क्योंकि वो उनका
हम्म
घेरते हैं।
बेसिकली कभी कभी प्यार नहीं होता, वायलेंट प्यार जो है
एग्जैक्टली।
हम्म।
और फिर मॉब लिंचिंग स्टार्ट हो जाती है, आपको नहीं पता चलता वहाँ पे कोई आपको बचा रहा है, आपको खींच रहा है, क्या कर रहा है।
कि जिस कि, कि खींच रहा है, खींच के आपको बचा रहा है या वो खींच के आपको कुछ कर रहा है।
एग्जैक्टली। और पता है मिशी, इस सब में ना हमारी रियासत का भी एक बहुत बड़ा कसूर है कि फैमिली पार्क्स में आप क्यों अलाउ करते हैं इस तरह के लोग, इस तरह के ग्रुप्स जो एग्जैक्टली, ठीक है, वहाँ पे सिक्योरिटी कम क्यों होती है?
बिल्कुल अकेले लड़के, हाँ
वहाँ पे बाहर अगर सिक्योरिटी है तो अंदर सिक्योरिटी क्यों नहीं होती?
सही,
And specially that was fourteen of August और सबको पता था, हर कोई अवेयर होता है कि रोड्स पे लोग किस तरह निकलते हैं, आ, लोग किस तरह इसको सेलिब्रेट।
यस,
देखें हमारे हमारे यहाँ इसको ऐसे तो सेलिब्रेट किया नहीं जाता कि हम तहम्मुल मिजाजी से सेलिब्रेट करें।
बिल्कुल।
हमारा जोश इतना ज़्यादा हो जाता है कि हम बाजे लेके निकल आते हैं, हम लोग हुटिंग स्टार्ट कर देते हैं, हम लड़कियों को स्टॉक करना शुरू कर देते हैं, फॉलो करना शुरू कर देते हैं, तो ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं।
तो अ, हमारे इंतज़ामिया को इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि उस दिन हमारी सिक्योरिटी ज़्यादा स्ट्रिक्ट होनी चाहिए।
और ये कि जिस तरह आपको पता ही होगा, एक इस्लामाबाद का बड़ा फेमस मॉल है जहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ है खाली अगर आदमी जाना चाहे।
सेंटोरस या एग्जैक्टली
तो ये भी है कि अब पार्क्स में और इन जगहों पे फैमिलीज का स्पेशली जो छुट्टियां होती हैं उस दिन से फैमिलीज शुड बी अलाउड, ये नहीं कि दस का गोल लड़कों का जा रहा है या पाँच का गोल लड़कों का जा रहा है।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। और देखिए उन फैमिलीज़ में भी ये लोग सिर्फ ये नहीं कहते कि पूरे माँ बाप बच्चे हों, आप अपनी फीमेल फ्रेंड्स के साथ आएँ, कज़न्स के साथ आ, साथ सॉरी आ सकते हैं, बहनों के साथ आ सकते हैं।
हम्म
तो अ, लेकिन अवॉइड करना चाहिए ऐसी जगहों पे ख़ुद भी जाना, क्योंकि पर्सनली मैं तो नहीं जाती बिकॉज आई नो अच्छा इट डजेंट मीन कि अ, हमारी I am really sorry but हर किसी का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, आपका भी ठीक होगा, but I don't agree with this कि हमारी बॉडी लैंग्वेज से हम किसी को बताते हैं कि हमें हमारी तरफ तुम आओ
No no.
तवज्जो दो,
या एग्जैक्टली, ऐसा नहीं होता। माय पॉइंट इज़ अगर आप किसी के सामने रिवीलिंग क्लोथ्स में भी हैं and if that person is not a molester और वो रेपिस्ट नहीं है, तो वो आपको देखेगा लेकिन वैसा बिल्कुल नहीं सोचेगा कि आपने इसको रेप करना है इस खातून को या मोलेस्ट करना है। And when it comes to rapist तो ही वॉन्ट सी कि लड़की बुरके में है, लड़की कम कपड़ों में है, ज़्यादा कपड़ों में है या दो, एग्जैक्टली रेपिस्ट ने रेप करना है, वो ये नहीं देखेगा कि कोई किस तरह के कपड़ों में बैठा है।
या बच्चा है या बच्ची है।
और जो रेपिस्ट नहीं है, मोलेस्टर नहीं है, वो कभी भी आपके साथ कुछ ऐसा नहीं करेगा।
तो ये जो एक मुझे लगता है कि ये तो ऊपर ऊपर की हम लोग बातें करते हैं कि जी उसने कपड़े कैसे पहने थे, बट मुझे ये लगता है कि इस कहते हैं ना बीमारी का जो रूट कॉज है, जो तशखीस है कि जी बीमारी शुरू कहाँ से हो रही है, वरना ऊपर ऊपर से हम लोग ये दवाई खा लो वो दवाई खा लो वो चीज़ ठीक नहीं होती।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म
तो इसके लिए रूट कॉज के लिए मुझे लगता है कि आपको आपकी गवर्नमेंट को भी स्ट्रिक्ट अकदाम करने चाहिए कि पीटीए को बजाय वो ऐप को बैन करें, उनको ऐसी चीज़ें करनी चाहिए जिससे ये जो साइट्स हैं जिस पे आप आराम से आपने फ़ोन उठाया और आप किसी भी साइट पे चले गए, तो हर एक के पास स्मार्टफोन है।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। देखिए उसके अलावा भी बिल्कुल उसके अलावा भी मैं यही कहूँगी कि हमारी सज़ाएं बहुत जल्दी होनी चाहिए और बहुत जल्दी देनी चाहिए। आप देखें अब्रॉड में जब आप बीचेस पे जाते हैं तो वहाँ पे तो कोई फुल क्लोथ्स में नहीं होता, ठीक है।
हम्म
वहाँ पे यही पाकिस्तानी ये जो पार्क्स में या रोड्स पे जो ये लड़के हैरास कर रहे होते हैं, वहाँ पे क्यों नहीं करते?
हरास कर रहे थे।
वहाँ पे भी तो जाके ये लोग, कोई कुक होता है, कोई ड्राइवर होता है, डिफरेंट में आ, मतलब उसमें होते हैं ना, वहाँ पे क्यों नहीं करते?
हम्म
क्योंकि उनको पता होता है कि वहाँ पे उनको फ़ौरन से पनिशमेंट मिलेगी। वहाँ पे पहले उनको पुलिस लेके जाएगी, तीन साल बंद करेगी, उसके बाद उनको ब्लैक लिस्ट करेगी और जी एग्जैक्टली, क्योंकि वहाँ पे सजाएं फ़ौरन दी जाती हैं।
और डिपोर्ट कर देगी।
हमारे यहाँ सज़ाओं का बहुत मसला है।
क्यों ये जो हमारे जुडिशल रिफॉर्म्स हैं ये कब होंगे? ये एक कॉल लेने के बाद आपने बताना है, आपसे भी मैं पूछूंगी।
या या श्योर
दूसरी बात ये कि आप यूएई को देख लें, यही पाकिस्तानी वहाँ की लाइन में जब लगते हैं नाज़रीन तो ऐसे इनकी जो है ना सिटी गुम हुई हुई होती है कि वहाँ पे इतने क्लब्स हैं, इतनी प्यारी प्यारी खूबसूरत लड़कियाँ फिर रही होती हैं, मजाल है कि वहाँ पे कुछ करें, उन्हें पता है शुरता यल्ला आया हटा, और फिर वही शुरता अगर जब तक नहीं खोलेगा ना आप बेशक साल तक बंद रहें।
बिल्कुल। एग्जैक्टली बिल्कुल। एग्जैक्टली बिल्कुल।
इतने स्मार्ट माशाल्लाह वहाँ के फिट शुरते हैं। यहाँ पे तो बेचारे हमारे पुलिस वाले पेट पहले भागता है फिर वो बाद में थोड़ी उनकी फिटनेस का भी ख्याल करना चाहिए।
हम्म।
एक हमारे साथ कॉलर भी हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
हेलो अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम कौन बोल रहे हैं?
यासिर अली बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से।
यासिर अली कैसे हैं आप? ठीक हैं?
अल्लाह का शुक्र अल्लाह का शुक्र अल्लाह का करम है। मैं थैंक यू सो मच आपने वो बिरयानी फरमाइशें बनाई है।
आपकी फरमाइश पे और शफीक साहब की फरमाइश पे। जी बिल्कुल बनाई है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल thank you so much.
Most welcome most welcome. अच्छा अभी जो बातचीत हो रही है उसके हवाले से हमारी गेस्ट से कुछ सवाल करेंगे आप?
जी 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 मैं इन दोनों मैडमों का बहुत शुक्रगुजार हूँ इन दोनों मैडमों का आपने इनको शो में बुलाया है। थैंक यू सो मच और मैं ये कहना चाहूँगा कि सबसे पहले एजुकेशन जो है वो सबसे पहले ज़रूरी एजुकेशन है।
हम्म।
चाहे वो गाँव देहात के लोग हों चाहे वो शहर के लोग हों और सबसे पहले आप जितना भी कर सकते हैं सबसे पहले तालीम दें बच्चों को। और उनकी ऐसी तरबियत करें ताकि वो ऐसे कोई काम कर ना सके उनको पता होना चाहिए कि हमारे घर में माँ बेटी बहन बहू सब कुछ है हमारे घर में भी। अगर हम आज, आज किसी साथ करेंगे तो कल को हमारे साथ भी यही होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। एक्चुअली माँ बाप के पास टाइम नहीं होता ना।
किसी की ज़रूरत नहीं है किसी की ज़रूरत नहीं होगी दोबारा ये काम करने की।
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं बिल्कुल सही कह
और दूसरी बात मैडम मैं ये कहना चाहूँगा कि जल्द जल्द सख्त से सख्त सजाएं होनी चाहिए और जल्द से जल्द जब आप केस को साल दो साल तीन साल तक आप उसको कंटिन्यू रखते हैं और तब तक उसको पता दूसरे जो दूसरा मुजरिम होता है उसको पता चल जाता है भाई इसका कुछ नहीं होगा तो फिर मेरा भी कुछ नहीं होगा।
बिल्कुल सही कह रहे हैं बिल्कुल यही इनका भी मौक़िफ़ यही है। बहुत बहुत शुक्रिया यासिर अली अभी इंशाल्लाह तय लगती है बिरयानी की वो भी करेंगे। सज़ाओं की बड़ी देखें जब तक सज़ा नहीं मिलेगी हर केस जो है चाहे अल्लाह माफ़ कर दे वो लड़की बेचारी के साथ जो हुआ I think I can't even explain कि
बिल्कुल।
नो
कितना ग्रूसम किसी के साथ कोई हो सकता है।
एग्जैक्टली बिल्कुल।
उसका जी केस अब जी डीएनए टेस्ट हो रहा है भाई सब कुछ सामने है
सब कुछ सामने है,
सामने है बिल्कुल।
तो क्यों नहीं ये जो जजेस हैं और ये क्यों इतना हमारा ये, ये जो जुडिशियल रिफॉर्म्स हैं आप
रिकॉर्ड्स सामने है।
हम्म।
तो गवर्नमेंट की तरफ से हैं मुझे प्लीज़ बताएं कब होंगे कब जजेस को ये कहा जाएगा कि यार इतना टाइम है दो महीने का टाइम है दो महीने में केस ख़त्म करें बजाय चार चार साल लटके में केस।
देखिए हमेशा से अगर देखते आए तो ज़्यादातर केसेस में ऐसा ही होता है कि वो बहुत ज़्यादा लटकाए दिए जाते हैं।
हम्म।
एक ज़ैनब का केस था जो काफ़ी जल्दी बंद भी हो गया था।
क्योंकि लोग पीछे पड़े हुए थे ना।
बिल्कुल। अभी भी ये है कि जितना हमारी आवाम प्रेशराइज करेगी, देखिए हम लोग का प्रॉब्लम ये है कि एक हैशटैग लगता है, जब तक वो हैशटैग चल रहा होता है हम बहुत एक्टिव रहते हैं। जो ही न्यू केस आता है और वो हैशटैग बंद हो जाता है, हम पुरानी चीज़ भूल जाते हैं।
हम्म।
हमें भी चाहिए कि हम उस चीज़ के पीछे पड़े रहें और हम लोग अपनी गवर्नमेंट से, अपने इदारों से डिमांड करें कि भाई we need justice and we need punishment on time. हमें टाइम पे ये चीज़ें चाहिए।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। और आपसे मैं थोड़े आपके प्यारे सी शेर व शायरी भी सुनते हैं लेकिन मेरा ज़रूर ये मैसेज है कि इमरान खान साहब से कि जो पुलिस के रिफॉर्म्स हैं इन्वेस्टिगेशन जो है उसके स्टाइल को बदलना होगा लेटेस्ट करना होगा उनकी उनको आपको उस पर भेजना होगा जो नए तरीके हैं इन्वेस्टिगेशन के।
बिल्कुल। एग्जैक्टली बिल्कुल। बिल्कुल।
दूसरा ये कि जुडिशल रिफॉर्म्स की सख्त ज़रूरत है कि महीना डेढ़ के अंदर एक केस जो हाई प्रोफाइल केस है जिसका नोटिस भी ले लेते हैं वो, उसके में भी इतनी देर लग रही है, तो फिर आम केस तो फिर पाँच पाँच साल लोग फौत हो जाते हैं, उनके केस का कुछ सुनवाई नहीं होती है।
बिल्कुल। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
शेर व शायरी। मैं नाज़रीन चलती हूँ, एक हमारे साथ कॉलर भी हैं, थोड़ी सी ये थोड़ी सी क्या जो बिरयानी की तहें लगानी है और प्यारी सी शाजिया हमें ज़बरदस्त से अपने कलाम सुनाएंगी।
बिरयानी की तैयार लगा।
एक कॉल ले लूँ पहले।
ज़रूर।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम मिशी आपी।
वालेकुम सलाम, कैसी हैं, कौन बात कर रही हैं?
जी मैं ठीक हूँ, मैं अनम रावलपिंडी से बोल रही हूँ।
अनम फ्रॉम रावलपिंडी। कैसी हैं अनम, खैरियत से हैं?
जी अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं, बहुत टाइम बाद आपसे बात हुई है।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू. क्या कहना चाहेंगी अनम?
जी ये आपके मेहमान जो आए हुए हैं बहुत अच्छे हैं, इन्हें भी मेरी तरफ से सलाम। और मैंने आपके भाई के बारे में सुना था, बहुत अफसोस हुआ, बहुत अच्छे इंसान थे।
जी जी, बस अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, आमीन। सो
जी मेरी उनसे दो तीन बार बात भी हुई थी, बहुत अच्छी नेचर है उनकी।
ओ बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे बहुत याद आते हैं। अल्लाह आपको भी सब्र दे। मेरा खुद जवान भाई फौत हुआ है।
ओ I am so sorry, अल्लाह अल्लाह उनको जन्नत पे जगह दे और आपको सब्र जमील अता करे। अच्छा, ये मुझे बताएं कि Pakistan के किस शहर को कॉलेजेस का शहर कहा जाता है? अनम सॉरी, आपकी कॉल ड्रॉप हो गई, बहुत बहुत शुक्रिया। शाजिया, आपने कोई किताबें भी लाई हैं, मैं दिखाना चाहूँगी।
जी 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 बिल्कुल, दो आपके लिए लाई हूँ, मैं भी लिख कर दूँ।
एक मेरे लिए लाई हैं? अल्लाह, thank you so much, so nice of you.
और
मोहब्बत हुस्न कामिल है, Shazia Akbar, ये देख लीजिए, ये अवेलेबल है बुक स्टॉल्स में, ये अवेलेबल है।
जी जी।
प्लीज़ ज़रूर जो है हमारे जो पोइट्स हैं उर्दू के, उर्दू को फ़रोग़ दें। और ये देखें प्यारी सी है तसनीफ़ात 2011 2016, मोहब्बत हुस्न कामिल है, नज़में हैं इनकी 2016 में ये जो है
और ये टाइटल पेंटिंग्स भी मेरी अपनी होती है हमेशा।
टाइटल पेंटिंग भी इनकी अपनी है, वाह, है ना, माशाल्लाह।
And it's very pretty.
और चाक पे रहने दो मुझको, गज़लें हैं Shazia Akbar की, ये भी आपने खुद किया। ये देखें नाज़रीन कितनी ज़बरदस्त पेंटिंग है, ब्यूटीफुल। और ये प्यारी सी, अपना आप खसारा करना पड़ता है वरना इश्क दोबारा करना पड़ता है, वाह, ये देखें, वेरी नाइस। ये दोनों मेरे लिए ऑटोग्राफ देना आपने।
यस जी बिल्कुल, अभी लिखती हूँ,
नाज़रीन मेरे माशाल्लाह से इतनी कलेक्शन हो गई है कि मेरे शो में जब भी कोई पोएट आते हैं मुझे हमेशा किताब जो है गिफ्ट देते हैं। I think it's the best gift.
मैं अभी लिखती हूँ इसमें।
बहुत बहुत शुक्रिया, ये आपने लिखना है। अब आप सुनाइए, मैं ज़रा उधर जाती हूँ।
<laughs> ठीक है
शाजिया।
जी। अभी चूँकि इतना गंभीर सा हमारा मौजू जो है डिस्कस हो रहा था, तो इसलिए मैंने उसके अकॉर्डिंगली अपने जो शेरों की चॉइस थी वो बदल दी, उसके अकॉर्डिंगली ही सुनाती हूँ कुछ।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
अब कोई तस्वीर बनाते डर लगता है। अब कोई तस्वीर बनाते डर लगता है, ख्वाबों की ताबीर सुनाते डर लगता है। और बिखर न जाएं कच्चे रंग कहीं चुनरी के, बिखर न जाएं कच्चे रंग कहीं चुनरी के, सावन रुत में बाहर जाते डर लगता है। और मारे हिजर भी रात को नीला पड़ जाता है, मारे हिजर भी रात को नीला पड़ जाता है, यादों का तिरयाक पिलाते डर लगता है। उजली मांग बहारों की ये कौन भरेगा, उजली मांग बहारों की ये कौन भरेगा, घर आंगन में फूल उगाते डर लगता है, घर आंगन में फूल उगाते डर लगता है। और भटक गए तो तन्हा प्यासे मर जाएंगे, भटक गए तो तन्हा प्यासे मर जाएंगे, सहरा तुझसे आंख मिलाते डर लगता है। ज़ात का पिंजरा साथ उठाए फिरते हैं हम, ज़ात का पिंजरा साथ उठाए फिरते हैं हम, इस पिंजरे से बाहर आते डर लगता है। और छिन जाएगा अर्श मेरा जो तू रूठेगा, छिन जाएगा अर्श मेरा जो तू रूठेगा, प्यार की जन्नत हाथ से जाते डर लगता है। कुछ रस्ते मंजिल से आगे भी जाते हैं, कुछ रस्ते मंजिल से आगे भी जाते हैं, शाजिया उसको ये समझाते डर लगता है। अब कोई तस्वीर बनाते डर लगता है, ख्वाबों की ताबीर सुनाते डर लगता है। और मिशी, आपने जो शेर पढ़ा उसका अगला शेर मैं इस वक्त आपके नाम कर रही हूँ। इस वक्त जो आप बिरयानी की तहें लगा रही हैं कि अपना आप खसारा करना पड़ता है, अपना आप खसारा करना पड़ता है, वरना इश्क दोबारा करना पड़ता है।
वाह,
और चाहे किसी से बात अधूरी रह जाए, चाहे किसी से बात अधूरी रह जाए, लेकिन काम तो घर का सारा करना पड़ता है। <laughs> काम तो घर का सारा करना पड़ता है।
वेरी नाइस, ज़बरदस्त,
तो मिशी इस वक्त बिरयानी की तहें लगाने में मसरूफ़ है।
बहुत ज़बरदस्त यार, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारा आपने कलाम पढ़ा। और नाज़रीन ये भी एक शौक़ होता है, ये देखिए ना, ये भी एक आर्ट है कि हर कोई जो है शायरी नहीं कर सकता और हर कोई जो है वो गाना नहीं गा सकता, और अगर दोनों चीज़ें कोई कर ले तो I think it's great talent माशाल्लाह से।
बिल्कुल। hmm. शायरी के बारे में तो कहा जाता है ना शायरों के बारे में कि शायर पैदाइशी तौर पर या तो शायर होता है या नहीं होता है, दरमियानी कोई चीज़ नहीं हो सकता।
नहीं होता, सही कह रही हैं,
जैसे बिरयानी बनाना तो हम सीख सकते हैं क्योंकि ये एक स्किल वर्क है, और शायरी जो है उसका ताल्लुक जो है आपके आमद के साथ, आपके तख़य्युल इन बिल्ट अगर आप हैं, अल्लाह ने आपको ये वदीयत किया है तो फिर आप कर सकते हैं।
हाँ स्किल वर्क है वो, बिल्कुल वो दिया होता है। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। नाज़रीन मैंने इसकी जो तय है नीचे मैंने थोड़ा सा ऑयल और जो शोरबा है वो डाला है। अब मैं इसको थोड़ा सा हल्का कर दूं क्योंकि अब ये दम पे बनेगी। अब आप देख सकते हैं कि इसमें मैंने डाल के ऐसे जो गोल टमाटर कटे हुए वो उसकी तय लगाई है। उसके बाद मैंने ये दूध के अंदर या पानी के अंदर आपने ये जो जर्दे का रंग है, हाँ जर्दे का रंग जो है इस तरह डाला और ये थोड़ा थोड़ा करके आपने इसमें शामिल किया, हल्का हल्का, ज़्यादा नहीं। उसके बाद इसमें मैंने दो से तीन एक तय ये लग गई। इसके ऊपर अब हम जो हमने चिकन बनाई है उसको हमने इसके ऊपर आलू के साथ ये इस तरह शामिल करना है, आपने फैला फैला के। तो पलवशा आपको cooking का शौक़ है?
I am a good cook but इतना मुझे शौक नहीं है। बट
अच्छा, I am a good cook लेकिन अच्छा <laughs> शौक नहीं। तो आपसे एक फरमाइश तो करते होंगे ना सारे?
हाँ, biryani I I cook so good. मेरी फ्रेंड
अच्छा, आपका बिरया हर किसी का बिरयानी पकाने का स्टाइल अलहदा होता है, आप क्या डिफरेंट करती हैं?
मैं डिफरेंट वैसे आई गेस नॉर्मल वाली नॉर्मल वाली रेसिपी होती है।
नॉर्मल वाली रेसिपी।
हाँ, डब्बे के ऊपर।
ओके नाज़रीन एक हमारा अच्छा
हाँ, लेकिन मैं चिकन पहले पहले मैरिनेट कर देती हूँ।
अच्छा मैरिनेट करती हैं, हाँ मैंने भी मैरिनेट की, उससे ये दही वही डाल के ज़रा मज़ा आता है।
हाँ, एग्जैक्टली। हाँ।
अच्छा नाज़रीन एक जो है मैं चाहूँगी कोई इधर आ जाए, नहीं नाज़रीन ये मेरी तय रह जाएगी। ओके नाज़रीन हमें जाना है ब्रेक पे, एक तय लग गई है, अब दूसरी जब आएंगे तो आपको दिखा दूंगी कि ऊपर से कैसी है। एक क्विक सा ब्रेक है, उसके बाद वापस आते हैं। वापस आ गए हैं। जो बिरयानी आ, की थी फरमाइश यासिर अली ने और शफीक साहब, यासिर अली ने इस्लामाबाद से और शफीक साहब ने पेशावर से, वो बस तय लास्ट लग गई है इसमें, ये मैंने इसमें डाल दिया है, ये देख लें। और ये जो नींबू है, हमने नींबू भी इसमें अच्छी तरीके से डाल दिया। अब जो बाकी रिमेनिंग दूध और आ, आ, कलर है, इसमें आप ज़ाफ़रान भी थोड़ा सा डाल सकते हैं अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो उससे खुशबू और अच्छी आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसको हमने इस तरीके से इसमें शामिल कर दिया। अब क्या करना है, थोड़े से क्रेटर्स बनाने हैं ताकि जब इसमें दम लगे तो इसमें हवा बाहर निकलने के थोड़ा सा आपने बीच में स्पेसेस दे देनी है, ताकि फिर दम में ये ना हो कि वो हवा ना निकले और फिर <laughs> जो है वो आ, हो सकता है जल सकती है। ये भी हमने ऊपर से थोड़ा सा, मैंने एक आधा लीमू पड़ा था, ये हम ऊपर से डाल देंगे और इसको अब कवर कर देंगे। आपने कवर इसके साथ जो कपड़ा है इसको थोड़ा सा गीला करना होता है ताकि दम जो है फिर बहुत अच्छे तरीके से लग जाता है। इसको आपने थोड़ा सा गीला किया और इसके बाद हम इसको बस लगा देंगे और 15 से 20 मिनट आपने हल्की आंच पे इसको दम लगाना है और उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। रायता आप देख सकते हैं अभी इसके बाद के वो बन चुका है। इसको आपने कवर किया अच्छी तरह और इसकी लिड जो है इसको ऊपर करके लगा दिया, टाइट करके, कहीं से हवा ना निकले। <laughs> जोर हो गया आज हवा पे। <laughs> नो एयर पासिंग। इसके ऊपर कोई भारी चीज़ रख दें, ये मैं सॉस पैन रख देती हूँ, उसमें पानी काफ़ी सारा है, और चमचा इधर रख दें। बाकी साथ साथ क्लीन अप भी कर लिया करें ताकि क्लीन अप ऑपरेशन जो है वो जारी रहे। डिश मैंने निकाल दिया और अब सिर्फ इंतज़ार है दम का। दम हो जाएगा तो उसके बाद परफेक्ट हो जाएगी सारी चीज़। थोड़ा सा क्लीन कर देते हैं। कॉल आप कर सकते हैं zero five one four one zero double two four nine पे। और आज का सवाल है कि कॉलेजेस का शहर जो है वो किस Pakistan के शहर को कहा जाता है। कॉल भी कर सकते हैं आप, कॉल नहीं मिले तो zero double three five four triple eight four three four पे आप मैसेज कर सकते हैं। अब मैं चलती हूँ अपनी प्यारी प्यारी दो मेहमानों की तरफ। और आ, आ, आज सॉरी Palwasha Afroz Afraz Abbasi है हमारे साथ, Deputy Coordinator in Punjab Women's Protection Authority, और Shazia Akbar है हमारे साथ, पोइट एजुकेशनिस्ट। मुश्किल मुश्किल बातें तो हमने काफ़ी कर ली हैं, अब मैं चाहूँगी कि थोड़ी सी गपशप भी की जाए।
Yeah.
ख़वातीन की एक होती है जब मुश्किल बातें करके गपशप होना बड़ा ज़रूरी है, गॉसिप सेशन। अच्छा, गॉसिप के हवाले से, गॉसिप का शौक है आपको?
Uh, yeah, when my friends are <laughs> at my place.
तो ज़्यादातर किस किस टाइप की गॉसिप होती है?
Gossips. Uh,
कपड़ों पे फलानी ने क्या पहना हुआ था?
नहीं नहीं नहीं, ये हम डिस्कस नहीं करते।
नहीं, और कौन और कौन सी गॉसिप?
आ, बस ऐसी वाली, इसी टाइप की होती है, लेकिन कपड़ों वाली नहीं, इससे ज़्यादा थोड़ी डिफरेंट।
इसी टाइप की कि उसने वो किया, उसने फलाने को कॉल क्यों कर दी, एमी ये बताने की ज़रूरत क्या थी उसको।
या um, हाँ, <laughs> काइंड ऑफ।
<laughs> ये है आपका?
मैं चूँकि मेरा डिपार्टमेंट एजुकेशन है और लिटरेचर है, रिसर्च है, तो लेकिन लेकिन इसमें जब हम यानी सेम फील्ड के जब लोग बैठे होते हैं, जैसे मैं जब कॉलेज में अपने स्टाफ के साथ होती हूँ तो मोस्टली इस किस्म के मौज़ूआत ही, वैसे कपड़े और खाने के रात को क्या बनाया था, मेहमान आ गए थे तो क्या किया था, और बच्चों के क्या क्या मशागिल हैं, और आजकल जो है बच्चों के बिहेवियर मॉडिफिकेशन किस तरह से हो रही है, फिर ये कोविड के दौर में किस तरह से रूटीन कैसे सेट हो गई, ये सारी बातें तो रूटीन लाइफ की ख़वातीन के दरमियान होती हैं।
हाँ हाँ यार गॉसिप नहीं करती तो फिर क्या फायदा? हम्म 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 हम्म
लेकिन जब मैं अपने उन शुरा और अदीबों में होती हूँ तो ज़ाहिर है उनके साथ या असातिज़ा के साथ तो फिर हमारे नज़रियाती जो है मुबाहिस भी होते हैं और ख़ास तौर पे बुक्स डिस्कस होती हैं मुख्तलिफ़, कोई नई किताब है या कोई ऐसे।
हम्म हम्म हम्म।
मैं वैसे मेरी अपनी भी आदत है, आ, आ, मैं अकेली होती हूँ या किचन में जिस तरह अभी आप काम कर रही थी, तो मैं जब किचन में जिस घंटा डेढ़ घंटा जो मैं काम करने के लिए जाती हूँ तो उस दौरान मैं ऑडियो बुक्स सुनती हूँ।
हम्म। अच्छा, ऑडियो बुक्स, हाँ ये भी बड़ी अच्छी चीज़ है ऑडियो बुक्स।
ऑडियो बुक्स सुनती हूँ कि अब हमारे पास इतना बिज़ी लाइफ है कि इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता कि हम किताब पढ़ें। मैं तो खैर किताबों बहुत शौक़ से लेती भी हूँ, पढ़ती भी हूँ, लेकिन मैं सबको ये सजेस्ट करती हूँ कि इतनी बिज़ी लाइफ में अगर आप कोई और काम कर रहे हैं, ऐसा काम जैसे आप किचन में काम कर रहे हैं या कपड़े धो रहे हैं या कोई और घर की डस्टिंग वगैरह कुछ कर रहे हैं, तो उस दौरान मोबाइल पे आप जो है बुक्स सुन सकते हैं या कोई और ऐसी अच्छी जो है डिस्कशंस वो सुन सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ज़िया मोहिउद्दीन को अक्सर सुनती हूँ, यूसुफ़ी के हवाले से उनको भी सुनती हूँ। फिर मुख्तलिफ़ किताबें जो इंटरनेशनल लिटरेचर है, ख़ास तौर पे ऐसा लिटरेचर जो मतलब बजाय इसके कि वो उसकी अवेलेबिलिटी आपको नहीं है या वो जो है उसकी ट्रांसलेशंस नहीं अवेलेबल हैं, तो नेट पे बहुत अच्छी अच्छी जो है उसके, बल्कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि पूरी मूवी मेरे पास देखने का टाइम ना हो तो मैं उसकी जो शॉर्ट है अक्सर खुलासे बने बनाए मिल जाते हैं कि ये ये मूवी ये सब्जेक्ट पे है और इसमें अगर वो अट्रैक्ट करे दस मिनट में, यानी उसका जो ब्रीफ से डिस्क्रिप्शन है, अगर वो मुझे अट्रैक्ट करे तो फिर मैं कहती हूँ कि अच्छा ये मूवी देखनी चाहिए।
हम्म। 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 मूवी ना जी, मूवी देख के जो मज़ा आता है ना, मैं मूवीज़ के ऊपर भी आती हूँ।
तो
एक कॉल लेने से पहले जल्दी से आपके कुछ मैसेजेस आए हैं zero double three five four triple four triple eight four three four पे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आपका शो बहुत अच्छा है और आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आपके गेस्ट भी बहुत अच्छे हैं। प्लीज़ एक चीज़ किया करें, जगह का नाम और अपना नाम लिख दें ताकि फिर पता चले कि आपने कॉल की है। काइंडली मिशी आपी, I am Shifa from Islamabad. आज के क्वेश्चन का आंसर है रावलपिंडी। काइंडली मेरा नाम लें, I am Shifa from Islamabad. आपका नाम ले लिया। और ये भी बता दूं कि आज के सवाल का जवाब है कॉलेजेस का शहर जो है वो लाहौर है। Lahore is the right answer. So जिस जिसने लाहौर जवाब दिया अपने आप को शाबाशी दें। लाहौर इज़ कॉल्ड, फिर नाज़रीन एक तो कॉलें ना किया करें इस पर, very bad. Lahore is called city of colleges. Okay, आपने नाम भी नहीं लिखा। और अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं गुजरात से हूँ। मिशी आय हाय एक सेकेंड, मिशी जी मुझे आपका शो बहुत पसंद है और मैं बहुत शौक़ से देखता हूँ और डॉक्टर गफूर गफ़ार साहब भी बहुत अच्छे हैं, वो क्यों नहीं आते शो पर? इस वजह से आई एम सो सॉरी, मैं आपको बताना चाहूँगी कि उनका इंतकाल हो गया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब वो इस दुनिया में नहीं है और uh, उनके कुछ शोज़ हैं जो कि यूट्यूब पे हमारे K2 TV का जो um, है चैनल यूट्यूब पे, उधर आप जाके देख सकते हैं। सो आई एम सॉरी आपको पता नहीं था। अल्लाह पाक आपको सदा सलामत रखे और कोई गम ना आए आपकी ज़िंदगी में। बहुत बहुत शुक्रिया। और आप खाने बहुत अच्छे बनाती हैं, बहुत मज़े मज़े के, बहुत शुक्रिया। आप फरमाइश पूरी करती हैं जो अभी अपना देती हैं हमारी फरमाइश पर।
बहुत शुक्रिया। गुजरात से आपने नाम नहीं लिखा, वरना मैं आपका नाम भी पढ़ देती। लास्ट अब मैं पढ़ लूँ। Reply to Mishi Khan show, Lahore is called नामिक नज़र हैं फ्रॉम इस्लामाबाद। बहुत शुक्रिया। हेलो मिशी, एक सेकेंड यार, बहुत अब एकदम से आना शुरू हो गए message. Hello, my name is Shayan Hasan Bhatti, your show is very nice and the answer is Lahore. बहुत शुक्रिया, थैंक यू। एक हमारे साथ कॉलर है, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई। चार मिनट है हमारे पास। नाज़रीन, ये होता है जगह चेंज करने से ना मेरा दिमाग चेंज हो गया, मुझे याद ही नहीं रहता कि टाइम कितना कम रह गया है। अब क्या अब क्या करेंगे? नहीं निकालेंगे तो, लेकिन दम तो लगा नहीं उसको। ओ नाज़रीन, आई एम सॉरी। ठीक है, दो मिनट बैठते हैं, थोड़ा सा चार मिनट तक तेज़ कर देती हूँ आग इसकी मेरे ख्याल में। अच्छा पलवशा, अब आप ये बताएं कि कोई खातून ने अगर आपको कांटेक्ट करना है ऑन फेसबुक एंड ऑल, आपका कोई है आईडी उस पर?
हाँ, it's on Instagram and एक नंबर भी है, वो उस पर भी कांटेक्ट कर सकती हैं and they can give me the application और जो भी होगा फिर उसके accordingly I can help her.
हम्म, हो जाएगा।
या
ओके, ज़बरदस्त। आपको अगर करना हो, आपकी शायरी सुननी हो, शाजिया?
फेसबुक पे या इंस्टा पे शाज़िया अकबरी के नाम से मेरी शायरी भी है पोस्ट।
ठीक है, शाजिया अकबर के नाम से ही शायरी है। और नाज़रीन, आपको ये बता दूं कि कल सुबह साढ़े नौ बजे और शाम को दोपहर जो है साढ़े चार बजे शो जो है वो दोबारा से रिपीट होगा, तो आप ज़रूर देख सकते हैं। सो, मैं चाहूँगी कोई अच्छा सा पलवशा ख़वातीन के हवाले से या जनरली कोई अच्छी सी आप बात कहना चाहें टू द व्यूअर्स,
I would like to say कि
वो आपका कैमरा है।
okay okay I would like to say कि औरतों की इज़्ज़त करें, चाहे वो आपके घर की हैं चाहे वो बाहर की हैं, क्योंकि सब औरतों की इज़्ज़त जो होती है वो सांझी होती है।
<laughs>
तो you should respect women no matter what, वो आपके घर से है, बाहर से है या आपके जानने वाली नहीं है।
और ये भी है कि ऑब्वियसली आपको भी जो ख़वातीन हैं, प्लीज़ डोंट गेट ऑफेंडेड, आप लोगों को भी थोड़ा ख्याल करना चाहिए जब आप बाहर निकलते हैं। कुछ चीज़ों के डिकोरम होते हैं, हमारी जो सोसाइटी है वो वेस्ट की तरह नहीं है कि आप जो भी करें तो ज़ाहिर है लोगों को कल्चर शॉक भी होता है, तो आप लोग भी थोड़ा सा केयर किया करें और थोड़े से डिकोरम का ख्याल भी रखा करें। आप कुछ कहना चाहेंगी?
बिल्कुल।
आ, मैं इस, इससे हट के एक और बात कहना चाहूँगी कि ज़िंदगी जो है ना, जिस तरह हमारी कीमती है दूसरों की भी कीमती है।
आप अपनी ज़िंदगी को ख़ुद वैल्यू देते हैं, आप अपने आप को ख़ुद वैल्यू देते हैं, और अगर आप अपने वक्त को, अपनी ज़िंदगी को वैल्यू देते हैं तो अपने आज को वैल्यू दें। जो आज आपके पास है, जो लम्हे आपको मुयस्सर हैं, उनको भरपूर जिएं, भरपूर अंदाज से जी कर गुजारें, क्योंकि अगर आप माजी के दुख आज बैठकर रोएंगे तो आज ज़ाया कर देंगे, मुस्तकबिल के खौफ आज पालेंगे तो आज ज़ाया हो जाएगा आज का दिन, तो आज का दिन ज़ाया होगा तो यही आपका माजी बनेगा और इसी की बुनियाद पर आपका मुस्तकबिल। तो अगर आप अपने आप को वैल्यू देंगे, अपने आप को वेटेज देंगे और अपने वक्त को जो है वो कीमती बनाएंगे, जितना उसका मुस्बत इस्तेमाल करेंगे उतना आपकी शख्सियत जो है वो बेहतर तरीके से आ, सामने आएगी।
माशाल्लाह, बड़ा ज़बरदस्त आपने बात की है। So thank you once again Palwasha आपका that you came on the show. इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी। आपसे भी Shazia, thank you so much. अच्छा आप लिख लें जल्दी से मेरे लिए, आप ज़रा लिखें तो सही, ऑटोग्राफ दें। नाज़रीन बहुत बहुत आपका शुक्रिया। आज की जो डिश है वो रेडी हो चुकी है। ए हे हे, इसको थोड़ा सा हिल जुल कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़बरदस्त ही हमारी आज की कराची स्टाइल की बिरयानी जो है रेडी हो चुकी है। अब इसको थोड़ा सा टेस्ट कर लेते हैं। ये क्या हो गया? ए, ये नहीं, ये इसको इधर रखते हैं, ये, और इसको इधर रखते हैं। अब थोड़ी सी टेस्टिंग करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म, ओह एक और, वेरी नाइस नाज़रीन, ज़रूर ट्राई करें और इंशाल्लाह मुझे बताएं कि कैसी आपके घर में बनी। यासिर एंड शफीक साहब, आई होप आप लोगों को अच्छी लगी। नाज़रीन थैंक यू सो मच. आज का ड्रेस वाज बाय जग सारा स्टूडियो, दोबारा से देख लें। इसका दुपट्टा बड़ा खूबसूरत है, ये देख लें, एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, दुपट्टा बड़ा प्यारा है, ये देख लें। तो थैंक यू. इंस्टाग्राम पे आप जा सकते हैं जग सारा स्टूडियो, और ये वाले कपड़े और दूसरे आउटफिट्स भी उनके हैं। सो उनका बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Team का बहुत बहुत शुक्रिया और आप प्यारी मेहमानों का बहुत शुक्रिया। एंड इंशाल्लाह अब मेरी मुलाकात होगी आपसे अगले आने वाले जुमेरात वाले दिन। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, घर वालों का ख्याल रखें और उससे पहले एक तस्वीर भी खींच लें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। क्या ख्याल है नाज़रीन? जब से मेरा इंस्टाग्राम हैक हुआ है मेरा दिल उठ गया तस्वीरें खींचने से, क्या करूं, लेकिन कोई बात नहीं, हो जाएगा। Smile cheese, very nice, thank you so much, बहुत शुक्रिया। आई होप आप लोगों का दिन कल अच्छा गुजरेगा, वीकेंड एंजॉय कीजिएगा। और अब जो है हम लोग इजाज़त लेते हैं। और ये आपने मेरे लिए लिख ली?
बिल्कुल लिख ली ये दोनों आपके लिए।
Very nice, thank you so much. और इधर से पहले खुदा हाफिज़ करते हैं, उसके बाद फिर तस्वीरों का सिलसिला जारी रहेगा। नाज़रीन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। मिलके कहते हैं Pakistan जिंदाबाद।
और सुहानी।